Hello everyone, welcome to our YouTube channel audioverse. Ancient godly monarch chapter एक हज़ार छह सौ इक्यानवे टू एक हज़ार सात सौ। जैसे ही आदित्य की आवाज फीकी पड़ी, उसके पीछे के अमर सम्राटों के भाव गंभीर हो गए। अमर लोगों की विभिन्न शिखर शक्तियां आज यहाँ सदाबहार अमर साम्राज्य की शाही राजधानी में एकत्रित हुई थीं। अमर लोगों का इतना भव्य और भव्य अवसर कब हुआ था? कम से कम आज यहाँ के इन लोगों ने इसे पहले कभी नहीं देखा था। अनगिनत तकटकी और अनगिनत अमर इंद्रियां यहाँ केंद्रित थीं। अमर लोगों की अन्य शक्तियों के विरुद्ध आदित्य के पास क्या सामर्थ्य थी? आदित्य, यद्यपि तुम उस समय युद्ध में नहीं मरे थे, इसमें कोई संदेह नहीं है कि आज तुम्हारी आत्मा बिखर जाएगी, एक ठंडी और भयावह आवाज निकली। सेनलुओ अमर सम्राट ने एक तीव्र हत्या के इरादे को विकीर्ण किया। आदित्य ने उसकी ओर देखा तक नहीं। उन्होंने केवल शांति से जारी रखा। प्राचीन सम्राटों के शहर में हर जगह डाओ तत्वों के साथ अजुरे रहस्यवादी अमर क्षेत्र बहुत बदल गए। इसके अलावा सर्वोच्च प्राचीन अमर लोगों के कई विशेषज्ञ भी यहाँ आए हैं और मुझे यकीन है कि उनमें से कुछ अब भीड़ में हमारे बीच हैं। मैंने सभी प्रमुख शक्तियों को यहाँ बुलाने का कारण यह बताया है कि अब समय आ गया है कि हम किसी ऐसे व्यक्ति का राज्याभिषेक करें जो अमर लोगों को एक कर सकता है। प्राचीन सम्राटों के युग में भी वे ऐसा ही करते थे और अब समय फिर से सही है। आदित्य की आवाज गड़गड़ाहट की तरह थी, स्पष्ट रूप से हर जगह घूम रही थी, जिससे अनगिनत लोगों के दिल कांप उठे थे। आज प्राचीन सम्राटों के युग के लौटने का सही समय क्या था? हाँ हाँ आदित्य, तुम वास्तव में अमर लोगों को एकीकृत करने के बारे में इतना व्यर्थ सपना देखने की हिम्मत करते हो। क्या आप अपने पीछे इन अमर सम्राटों के कारण विश्वास के साथ बोलते हैं? पेई किंग जोर से हंसे। आदित्य की ओर देखते ही उनकी आंखें ठंडक से चमक उठीं। आदित्य को लेकर उन्हें कुछ जलन महसूस हुई। उस समय आदित्य उनसे सिर्फ एक जूनियर थे, लेकिन अब आदित्य पहले ही उनसे आगे निकल चुके हैं। आपके शब्द हमारे इरादे पर भी फिट बैठते हैं, जैसा कि हमारे संप्रदाय के एक शिष्य से अपेक्षा की जाती है। यह एज्योर मिस्टिक के एकीकृत होने का समय है। हजार परिवर्तन अमर संप्रदाय की दिशा में नेतृत्व में कुछ लोगों ने ठंडेपन से बात की। स्पष्ट रूप से वे इस अवसर का भी उपयोग करना चाहते थे जहां दुनिया को एकजुट करने और एज्योर मिस्टिक का आधिपत्य बनाने के लिए हर बड़ी शक्ति इकट्ठी हुई थी। मान गया। एज्योर मिस्टिक इमोर्टल रियल्म्स अभी बहुत अराजक है। सेनलो अमर सम्राट के बगल में रथ से एक शांत आवाज निकली जो आदित्य की बातों से सहमत थी। जाहिर है अंदर वाले की भी यही महत्वाकांक्षा थी। चलो बाद में एज्योर मिस्टिक को एकीकृत करने के बारे में चर्चा करते हैं। पहले आदित्य को मारना ज्यादा महत्वपूर्ण है।
एक और व्यक्ति धूर्तता से बोला। यह व्यक्ति पवित्र सूर्य संप्रदाय का संप्रदाय नेता था और वह आदित्य की जान लेने के लिए अधीर था। वह जानता था कि आदित्य को मारा जाना है, चाहे कुछ भी हो या उसका पवित्र सूर्य संप्रदाय शायद इन कबीले और नौ सम्राट अमर साम्राज्य की तरह खत्म हो जाएगा। आदित्य को पहले मारो, सफ़ेद बाघ जाति के दैत्य भी गरज उठे। वे सभी चाहते थे कि आदित्य मर जाए। एज्योर मिस्टिक को एकीकृत करने के लिए वे स्वयं भी महसूस कर सकते थे कि अमर क्षेत्र कितने असामान्य हो गए थे। सबसे अधिक संभावना है, सम्राट के दायरे से ऊपर के अस्तित्व प्रकट हुए थे और उनमें से केवल एक ही नहीं था। अगर वास्तव में उस स्तर के अस्तित्व थे जो एज्योर मिस्टिक को एकजुट करना चाहते थे तो वे ना कहने वाले कौन होते हैं? जो लोग नई परिस्थितियों को स्वीकार करने से इनकार करते हैं, उनके लिए केवल मृत्यु ही प्रतीक्षा कर रही होगी। हालाँकि वे आदित्य को मारना चाहते थे, चाहे कुछ भी हो। क्योंकि अगर किसी तरह आदित्य गद्दी संभालने वाला बन गया तो उसके सभी दुश्मनों को मरना होगा। चूँकि यह मामला है, यह वास्तव में उन सभी वर्षों पहले ऋणों का हिसाब करने का समय है, आदित्य बोला। उन्होंने हवा में विशेषज्ञों को देखा और शांति से जारी रखा। उस समय जिन शक्तियों ने मुझे मारने के लिए युद्ध में भाग लिया, उनमें सेनलो अमर साम्राज्य, पवित्र सूर्य संप्रदाय, फोएरोक रेस, हेवनहोल्ड दानव रेस, शून्य जानवर दौड़ और व्हाइट टाइगर शामिल हैं। जाति, मैं एक एक करके उनके साथ मनमुटाव सुलझाऊँगा और दूसरी चोटी की शक्तियों से मेरा कोई लेना देना नहीं है। लेकिन स्वाभाविक रूप से, यदि आप में से कोई भी तटस्थ पक्ष हस्तक्षेप करना चाहता है और मुझे एक दुश्मन के रूप में मानना चाहता है तो मुझे आप लोगों के साथ खेलने में खुशी होगी। आदित्य, तुम्हारे कार्य बहुत निर्लज्ज हैं और इसने हमारी राक्षसी जातियों की वर्जनाओं को तोड़ दिया है। उजाड़ पर्वत श्रृंखला में हम सभी आपको देखते ही मार देंगे। फोरोक जाति के नए दानव राजा ने बहुत ही अच्छे ढंग से बात की। आपने यहाँ अमर लोगों की प्रमुख शक्तियों को इकट्ठा किया है और आप उनके खिलाफ सदाबहार अमर साम्राज्य, दक्षिणी फीनिक्स कबीले, मातृसत्ता जी, सम्राट यू और आपके अधीनस्थों के समर्थन से मुकाबला करने का इरादा रखते हैं। और अब आप हम में से बाकी लोगों से निपटने से पहले अपने दुश्मनों से निपटना चाहते हैं। पेई किंग ठंडी हँसी। अभी आदित्य का समूह पहले से ही काफ़ी भयानक था। पेई किंग उसे बिल्कुल भी मौका नहीं देना चाहते थे। पेई किंग, मैंने अभी तक आपका उल्लेख नहीं किया है, फिर भी आप मरने की इतनी जल्दी में हैं। आदित्य मुड़े और पेई किंग का सामना किया। केवल एक नज़र के साथ पेई क्विंग ने केवल खुद को पूरी तरह से एक मायाजाल में डूबा हुआ महसूस किया। उसके आसपास कोई नहीं था और उस स्थान पर केवल वही आदित्य के सामने खड़ा था। भ्रम प्रकार डोमेन, तुम सच में अभिनय करने की हिम्मत करते हो? पेई किंग के भाव बदल गए जैसे ही उसने पुकारा, वह मदद लेना चाहता था। अभी अकेले आदित्य का सामना करते हुए उनमें आत्मविश्वास नहीं था। उस समय डार्क नॉर्थ अमर राजवंश में क्या तुम मेरे सामने बहुत घमंडी नहीं थे? चूँकि तुम मौत का फैसला करना चाहते हो, मुझे तुम्हारी मदद करने दो। आदित्य चिरपरिचित होकर बोला। इस पल में पेई किंग ने महसूस किया कि उसका पूरा शरीर ठंडा हो रहा है।
उनका आभामंडल फूट पड़ा, लेकिन एक निराकार दबाव जल्द ही उन पर हावी हो गया। एक भयानक हथेली की छाप आकाश से उतरी, सीधे उसे पकड़ लिया। वह मूल रूप से असहाय था और विरोध नहीं कर सकता था। दिलेर पेई किंग के मास्टर ने एक भयानक आभा बिखेरते हुए बाहर कदम रखा। अराजक आकाश संप्रदाय के विशेषज्ञों ने जब कहा, आदित्य, तुम्हारी इतनी ढिठाई करने की हिम्मत कैसे हुई? आदित्य, मेरा अराजक आकाश संप्रदाय भी आज अमर लोकों में सबसे मज़बूत शक्तियों में से एक है। मैं देखना चाहता हूँ कि आपने जो गठबंधन बनाया है, वह वास्तव में कितना मज़बूत है। क्या यह वास्तव में अमर लोकों की इतनी सारी चरम शक्तियों का मुकाबला करने में सक्षम है? पेई किंग ने आदित्य को घूरते हुए अच्छे ढंग से बात की। अराजक आकाश संप्रदाय आदित्य की आँखों में तिरस्कार का भाव झलक रहा था। यदि वे आपसे बदला लेना चाहते हैं तो मैं उनका स्वागत करूँगा। जैसे ही उसकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, उसकी हथेली हिल गई। पेई किंग को केवल सांस फूलने का एहसास हुआ क्योंकि उसका पूरा शरीर टूटने की कगार पर था। वह पीड़ा में चिल्लाया, तुम्हारी हिम्मत है। बूम एक गड़गड़ाहट के साथ पेई किंग का शरीर सीधे फट गया, धूल में तब्दील हो गया। इस दृश्य ने सभी को पूरी तरह से झकझोर कर रख दिया। अराजक आकाश संप्रदाय के अनगिनत विशेषज्ञ आदित्य को घृणा से देखते थे। पेई किंग के मालिक की आँखें मारने के तीव्र इरादे से चमक उठीं, लेकिन साथ ही डर का संकेत भी। अभी पेई किंग बेहद शक्तिशाली था, फिर भी वह आदित्य के एक भी वार का सामना नहीं कर सका और दूर से ही मारा गया। जब उन्होंने आदित्य की चौंकाने वाली युद्ध उपलब्धियों के बारे में फिर से सोचा तो उनके दिल अचानक ठिठक गए और उन्होंने लापरवाही से काम करने की हिम्मत नहीं की। चूँकि आप सभी मृत्यु को इतना अधिक चाहते हैं, मैं इसे आपको प्रदान करूँगा, आदित्य बोला। पवित्र सूर्य संप्रदाय को नष्ट करें। हाँ, पैलेस भगवान। विशेषज्ञों का एक समूह हवा में उड़ गया। अमर सम्राटों की सेना कितनी भयानक थी। पवित्र सूर्य संप्रदाय के सभी विशेषज्ञ दहाड़ते हुए बोले, तुम लोगों में वास्तव में कार्रवाई करने की हिम्मत है। आदित्य ने पहले जिन मनोर शक्तियों का नाम लिया था, उन सबने अपनी आभा बिखेर दी थी। Sun gold demon beast race के राक्षस भी अभिनय करने की तैयारी कर रहे थे। उनकी जाति के नए राजा ने अपने आसपास के विभिन्न राक्षसों को देखा और बोला, मेरी जाति के पिछले राजा को अपमानित करने का आदित्य का काम आप सभी के लिए पहले से ही एक स्पष्ट चेतावनी है। क्या तुम लोग उसे मारना नहीं चाहते? कई राक्षसों ने चुपचाप आ भरी, आदित्य बहुत दबंग था। हालाँकि आदित्य द्वारा अपने भाइयों को इतनी बुरी तरह से अपमानित करना विभिन्न राक्षस जातियों को यह पसंद नहीं आया, फिर भी वे उसके लिए भय और घबराहट से भरे हुए थे। यदि आदित्य कमज़ोर होता तो वे स्वाभाविक रूप से उसे खत्म करने में जल्दबाजी नहीं करते। लेकिन आदित्य स्पष्ट रूप से बेहद शक्तिशाली थे। उनके पास इसका सावधानी से इलाज करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। पवित्र सूर्य संप्रदाय की दिशा में संप्रदाय के नेता केंद्र में खड़े थे और भयानक सूरज की लपटें निकाल रहे थे। यह ऐसा था मानो वे एक ऐसे गठन में थे जिसने उनके कौशल की ताकत को बढ़ाया। एक भयानक विशाल क्षेत्र जो वास्तव में एक वास्तविक सूर्य था, वास्तव में प्रकट हुआ। यह घूमता रहा और उन अमर सम्राटों की ओर सूर्य के प्रकाश की किरणें फेंकता रहा जो उन पर दौड़ रहे थे।
सूर्य के प्रकाश की प्रत्येक किरण में अपार पराक्रम समाहित था। पवित्र सूर्य संप्रदाय के संप्रदाय के नेता के सिर पर एक सम्राट का मुकुट था। वह मुकुट अत्यंत शक्तिशाली दिव्य अस्त्र था और उससे सूर्य प्रकट हुआ था। हालाँकि इस तथ्य को देखते हुए कि आदित्य के अधीनस्थ सर्वोच्च प्राचीन अमर लोगों से थे और कुछ सम्राट के पात्र भी थे, उनके पास शक्तिशाली दिव्य हथियार कैसे नहीं हो सकते थे। भयानक ठंड के रूप में प्रकाश की देदीप्यमान किरणें सूरज की रोशनी की शक्ति को नष्ट कर देती हैं। जैसे ही वे पवित्र सूर्य संप्रदाय के सदस्यों को दौड़ा रहे थे, एक धुंध ने क्षेत्र को भर दिया, उनकी रक्षा करते हुए। वहीं कई विशेषज्ञ भी फोरोक race, sun gold beast race, void beast race और व्हाइट टाइगर रेस की तरफ़ दौड़ पड़े। झगड़ों की आवाज़ें हवा में भर गईं क्योंकि लड़ाई तुरंत भड़क उठी। हंगामे के कारण आसमान का रंग बदल गया। जहाँ तक अन्य विशेषज्ञों की बात है, वे सभी इस संघर्ष में हस्तक्षेप न करते हुए तमाशा देखना पसंद करते हैं। अब तो यहाँ सबको समझ में आ गया था कि पहले की स्थिति आज नहीं दोहराई जाएगी, क्योंकि यद्यपि प्रमुख शक्तियाँ यहाँ एकत्रित थीं, हर कोई वास्तव में ऐसी स्थिति में आदित्य को मारने के लिए सेना में शामिल नहीं होगा। ऐसा क्यों था? केवल इसलिए चीजें बदल गई हैं। अतीत के दौरान विभिन्न प्रमुख शक्तियों को पूर्ण लाभ प्राप्त था, लेकिन आज यिंग कबीले, नौसम्राट अमर साम्राज्य, ओल्ड मैन डुओतियान और अन्य पहले ही मारे जा चुके थे। और कौन लापरवाही से शामिल होने की हिम्मत करेगा? क्या ऐसा हो सकता है कि केवल आदित्य के पास ही एज्योर मिस्टिक की अन्य शक्तियों को डराने की क्षमता थी? हजार परिवर्तन अमर संप्रदाय के बारे में क्या? यहाँ तक कि अगर वे आदित्य को मार भी देते हैं तो क्या यह अन्य शक्तियों के लिए चीजों को आसान नहीं बना देगा जो पूरे अमर लोगों को डराने की क्षमता रखती हैं? इसलिए बहुत से लोग प्रतीक्षा कर रहे थे। वे जानते थे कि असली लड़ाई अभी शुरू होनी बाकी है और उस लड़ाई के लिए यहाँ एकत्रित लोगों का एक विशाल अल्पसंख्यक हिस्सा ही भाग ले सकता था। आदित्य ने युद्ध में भाग नहीं लिया। लिफायर पैलेस, दक्षिणी फीनिक्स कबीले, सदाबहार अमर साम्राज्य, मातृसत्ताजी, सम्राट यू और बैटल सेंट ट्राइब के अमर सम्राटों की सेना पहले से ही बेहद शक्तिशाली थी। वे एक ही समय में कई शिखर शक्तियों से निपटने के लिए पर्याप्त से अधिक थे। उसकी निगाह फिर सेनलुओ अमर साम्राज्य के ड्रैगन रथ की ओर मुड़ी। एक तेज आवाज सुनी जा सकती थी। ड्रैगन का रथ टूटकर बिखर गया और एक प्रभावशाली और अत्याचारी आकृति दिखाई दी। उस आकृति ने उसकी आँखें खोल दी जैसे कि देदीप्यमान प्रकाश की एक किरण निकली हो। इस असीम विशाल क्षेत्र को घेरते हुए एक अतुलनीय रूप से राजसी आकाश से नीचे आ सकता है। आकाश ने रंग बदला, पृथ्वी पर नरक अचानक प्रकट हुआ प्रतीत हुआ। परिवेश को उसके नारकीय साम्राज्य में बदल दिया गया था और उसकी आभा से ही यहाँ के अमर सम्राट कांप उठे थे। अनगिनत लोगों ने सेनलुओ अमर साम्राज्य की दिशा की ओर अपनी निगाहें फेर लीं और उस विशेषज्ञ को घूरने लगे, जबकि सदमे की महान लहरों ने उनके दिलों को झकझोर कर रख दिया। हालाँकि वे सभी पहले केवल अनुमान लगा रहे थे, जब उन्होंने अपनी आँखों के सामने वास्तव में इस स्तर का अस्तित्व देखा, तब भी उन्हें अपने दिल कांपते हुए महसूस हुए। इस समय सेनलुओ अमर साम्राज्य के सभी विशेषज्ञ एक घुटने पर झुके हुए थे और उनके चेहरे पर अतुलनीय रूप से सम्मानजनक भाव थे। उनके साम्राज्य से अमर सम्राट भी घुटने टेक रहे थे। यह दृश्य वाकई हैरान कर देने वाला था। सेनलुओ इम्मोर्टल एम्पायर मुड़ा और आदित्य को घूरते हुए बोला, ऊपरी दुनिया में सेनलुओ इम्मोर्टल पैलेस के सम्मानित दूत उतर आए हैं।
आप वास्तव में अभी भी मेरे सेनवो अमर साम्राज्य को नष्ट करने के बारे में सपने देखने की हिम्मत करते हैं। मैंने पहले ही कहा था, आज तुम्हारी मृत्यु की तारीख होगी। ऊपरी दुनिया के विशेषज्ञ उतर गए हैं। सभी ने चुपचाप विचार किया। यदि ऊपरी दुनिया के विशेषज्ञ वास्तव में यहाँ उतरे हैं तो सम्राट के दायरे से ऊपर साधना वाले पात्र होने चाहिए, है ना? आदित्य के लिए कितना अफसोस है। क्या सच में उसकी किस्मत में लिखा था कि वह आज मौत से बच नहीं पाएगा? मैंने आपको मुझे जमा करने का मौका दिया है। चूँकि आप मरना चाहते हैं, यह सीट आपको आपकी इच्छा प्रदान करेगी। सेनलो इमोर्टल एम्पायर के उस साम्राज्य स्तर के चरित्र ने बात की। नारकीय प्रकाश की एक किरण आदित्य की ओर चली, जो सर्वनाश की शक्ति से भरी हुई थी। कई लोगों के भाव बदलते ही अनगिनत निगाहें आदित्य की ओर मुड़ गईं। यह विशेष रूप से आदित्य के रिश्तेदारों और करीबी दोस्तों के लिए था, उनके कई चेहरे पीले पड़ गए थे। क्या यह परम चरित्र जो उनके इतने करीब था, आज यहाँ मरने वाला है? सदाबहार अमर सम्राट, मातृसत्ता जी और अन्य सभी चिंता से देख रहे थे, क्योंकि उनकी आँखों में भय देखा जा सकता था। यह दृश्य बहुत भयानक था। वह नारकीय प्रकाश की किरण सीधे आदित्य में जा टकराई, उसे पूरी तरह से घेर लिया। प्राचीन सम्राट अनगिनत लोगों के दिल कांप उठे जब उन्होंने नारकीय प्रकाश की विनाशकारी किरण को आगे बढ़ते देखा। अमर सम्राट भी कांप रहे थे। फेरोक रेस, सन गोल्ड दानव बीस्ट रेस और सेक्रेड सन संप्रदाय के विशेषज्ञों के चेहरे पर बुरी मुस्कान थी। तो क्या हुआ अगर आदित्य वापस आ गया था? वह अब भी मौत से नहीं बच पाएगा। उनके मरने के बाद वे निश्चित रूप से सदाबहार अमर साम्राज्य के लोगों और उनके गठबंधन को इस दुनिया में हमेशा के लिए पछतावा करेंगे। सेनलो अमर साम्राज्य के अधिकांश विशेषज्ञों ने खुद को साष्टांग प्रणाम किया, उनकी आँखें श्रद्धा से भर गईं। जैसा कि ऊपरी दुनिया से उनके सम्मानित दूत से अपेक्षा की जाती है। आदित्य कैसे बच सकता था? इस पल में अनगिनत लोगों की निगाहें आदित्य के स्थान पर टिकी हुई थीं। लेकिन अचानक आदित्य के शरीर से एक अतुलनीय देदीप्यमान प्रकाश निकलने लगा। ऐसा लग रहा था कि वह प्रकाश की दिव्यता के समान अंदर से आनंदित हो रहा है। जब नारकीय प्रकाश ने आदित्य पर प्रहार किया तो उससे प्रकाश भड़क उठा, नारकीय ऊर्जा को आसानी से खा गया, जिससे प्रकाश की नारकीय किरण बिखर गई। आदित्य का तेज और तेज होता गया, इतना अंधा कि वे अपनी आँखें नहीं खोल सके। अनगिनत लोगों ने अपनी आँखों को ढालने के लिए अपने हाथ ऊपर उठा लिए। चमक ने चारों ओर सब कुछ रोशन कर दिया और अंत में नारकीय डोमेन वास्तव में जबरन मिटा दिया गया, धूल में बदल गया। आदित्य वहीं खड़ा रहा। उन्होंने अपने सफेद वस्त्रों में पीढ़ियों के माध्यम से असीम भव्यता का परिचय दिया। उसके काले बाल हवा में लहरा रहे थे और शुरू से अब तक वह जरा भी हिले नहीं है। इस वक्त कई लोगों के भाव राख हो गए। उन्हें लग रहा था कि आखिरकार उन्हें कुछ समझ आ गया है। खामोशी सब पर भारी पड़ी। इस असीम विशाल स्थान में यहाँ के अनगिनत विशेषज्ञ आखिरकार इसी क्षण समझ गए। उन्हें एक बेहद चौंकाने वाला सच समझ में आया।
जो आदित्य लौटा, वह केवल अमर सम्राट साम्राज्य के चरम स्तर पर नहीं था। वह पहले से ही अमर सम्राट के दायरे से परे एक अस्तित्व था। इसका क्या मतलब था? इसका मतलब यह था कि वह प्राचीन सम्राट साम्राज्य में एक अस्तित्व था। वह ऊपरी दुनिया से कोई नहीं था और उनके अपने ही एज्योर रहस्यवादी अमर लोगों से था। एक कनिष्ठ से वह धीरे धीरे ऊपर चढ़ गया, अनगिनत प्रतिभाओं के साथ साथ वरिष्ठ पीढ़ी के विशेषज्ञों को भी पार कर गया और लौटने से पहले उस महान क्षेत्र में प्रवेश कर गया। कई लोगों ने पहले इस बारे में सोचने की हिम्मत क्यों नहीं की, क्योंकि उन सभी ने महसूस किया कि जो समय बीत गया, वह बहुत कम था। आदित्य का शिकार हुए समय से अब तक 200 वर्ष भी नहीं हुए हैं। कौन विश्वास करेगा कि वह केवल 200 वर्षों में अमर सम्राटों के ऊपर पौराणिक क्षेत्र में कदम रख सकता है, जब वह केवल एक अमर राजा था? यह महज एक कल्पना थी, यह सच नहीं हो सकता। फिर भी चीजें ठीक वैसी ही थीं जैसा उन्होंने सोचा था कि यह होना असंभव है। एज्योर मिस्टिक इमॉर्टल रियल्म्स ने आखिरकार अपने ही प्राचीन सम्राट आदित्य को फिर से पैदा कर दिया है। सदाबहार अमर सम्राट, मातृसत्ता जी और अन्य सभी मुस्कुराए, उनके दिल की चिंता दूर हो गई, केवल सदमे पीछे रह गए। इससे पता चलता है कि आदित्य उनकी कल्पना से कहीं अधिक शक्तिशाली था। दिव्य ताबीज क्षेत्र के विशेषज्ञों ने आदित्य को घूरते हुए अपनी आंखें सिकोड़ लीं। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि आदित्य वास्तव में उस दायरे से बाहर हो गए हैं। उसने वास्तव में अपने आप को अत्यंत गहराई से छिपा रखा था। जून मेंगचेन, बाई वुया और उस बूढ़े व्यक्ति की भूरी आंखें अब तीखेपन से चमक उठीं। जून मेंगचेन के लिए उसका वह वरिष्ठ भाई जिसने हमेशा चमत्कार किया था, फिर से वापस आ गया था। आदित्य निस्संदेह एक जीवित किंवदंती थे। बाई वुया के लिए आदित्य की सिद्धि के कारण उन्हें खुद पर गर्व महसूस हुआ। यह एक युवा प्रतिभा थी जिसे उन्होंने खोजा था और अब उनकी आभा पहले से ही अतुलनीय रूप से चमकदार थी, इस युग में सबसे आगे चल रही थी। हजार परिवर्तन सम्राट भगवान ने अपने दिल में हजारों भावनाओं को महसूस किया। भव्यता क्या थी? आदित्य मूल रूप से इसका प्रतीक थे। उनका इस पूरे युग में वर्चस्व था, उनकी तुलना किसी से नहीं की जा सकती थी। सेनलो अमर साम्राज्य का वह दूत जम गया। उन्होंने आदित्य की ओर देखा और बोले, कोई आश्चर्य नहीं कि तुमने इतनी बेशर्मी से काम करने की हिम्मत की। तो आपने वास्तव में एम्पायरियन दायरे में भी कदम रखा है। एज्योर मिस्टिक के मामलों को एज्योर मिस्टिक द्वारा ही संभाला जाएगा। मुझे परवाह नहीं है कि तुम कौन हो। यदि आप अभी हाथापाई करते हैं तो मैं इसका इलाज कर सकता हूं जैसे पहले कुछ नहीं हुआ। आपको जो करना है वह करें, लेकिन मेरे अजुरे रहस्यवादी अमर लोगों के मामलों में हस्तक्षेप न करें। अत्याचारी बोलते हुए आदित्य ने उस दूत को घूर कर देखा। हाँ हाँ हाँ, वह व्यक्ति जोर से हंस पड़ा। कितने बड़े शब्द हैं। मुझे यह न बताएं कि आप एज्योर मिस्टिक का प्रतिनिधित्व करना चाहते हैं। यह मत भूलिए कि प्रतिबंध अब शिथिल हो गया है। हमारी दुनिया के अनगिनत विशेषज्ञ यहाँ उतरेंगे। आप इस अमर क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करना चाहते हैं?
इसके अलावा मैंने सुना है कि आप लगभग 200 साल पहले एक बार मर चुके थे। ऐसा लगता है कि आज आपको अपनी उपलब्धियों को प्राप्त करने के लिए अच्छे भाग्य का सामना करना पड़ा होगा और विपत्ति के माध्यम से आशीर्वाद प्राप्त करना होगा। मेरा मानना है कि आपने अभी हाल ही में एम्पायरियन क्षेत्र में प्रवेश किया होगा और जहाँ तक मेरी बात है, मैं पहले ही हज़ारों वर्षों से एम्पायरियन क्षेत्र में प्रवेश कर चुका हूँ। आप चाहते हैं कि मैं स्क्रैम करूँ? केवल तुम्हारे साथ ही क्या तुम पर्याप्त रूप से योग्य हो? वह दूत उन्मत्त रूप से हंसा। हेल डोमेन एक बार फिर दिखाई दिया। उनके शब्दों से कई लोगों की आँखें चमक उठीं, आखिर इसमें कुछ तो तर्क था। चूँकि इस अमर लोकों पर प्रतिबंध में ढील दी गई थी, इसलिए भविष्य में निश्चित रूप से यहाँ प्रवेश करने वाले विशेषज्ञों की बाढ़ आ जाएगी। यद्यपि आदित्य की साधना की गति तेज थी, उसने शायद बहुत पहले ही प्राचीन सम्राट के राज्य में प्रवेश नहीं किया था। वह दूसरों के खिलाफ कैसे लड़ेगा? अभी स्थिति अभी भी अनिश्चित थी। मेरे सामने शक्ति और शक्ति के बारे में बोलने के लिए समय का उपयोग करना। आप कितने हास्यास्पद हो सकते हैं? मैं तुमसे आखिरी बार पूछूँगा, तुम चिल्लाओगे या नहीं? जैसे ही हर कोई अनुमान लगा रहा था कि दोनों में से कौन मज़बूत है, आदित्य फिर से बोला, हमेशा की तरह अत्याचारी। हालाँकि किसी ने उसका खंडन करने की हिम्मत नहीं की। आखिरकार आदित्य के सामने शक्ति और शक्ति के संबंध में समय की बात करना वास्तव में व्यर्थ था। उसने कितने वर्षों तक खेती भी की? और अमर राजा के राज्य से लेकर अब तक उसने कितने वर्ष प्रयोग किया? क्या निर्लज्ज व्यक्ति है जो आकाश और पृथ्वी की विशालता को नहीं जानता? उस दूत के चेहरे पर रोष फैल गया। उसने आदित्य की तरफ़ देखा। एक पल में नरक डोमेन आदित्य के चारों ओर दिखाई दिया, उसे अपने भीतर फंसा लिया। उसके बाद मैग्ना की लपटों से बने अनगिनत शैतान उसकी ओर दौड़ते हुए दिखाई दिए। साम्राज्यवादियों के लिए उनके कानून की इच्छा स्वर्गीय शक्ति के समान थी। एक विचार के साथ वे अपने कानूनों को नियंत्रित कर सकते थे जैसे वे चाहते थे। वह कितना शक्तिशाली था। ऊपर आकाश में असीम नरक ऊर्जा इकट्ठी हुई और आदित्य को ज़मीन में दफनाने की चाहत में नीचे गिरा दी गई। हालाँकि भयानक स्थानिक ऊर्जा जल्द ही आदित्य के चारों ओर दिखाई दी, शून्य ब्लेड को मूर्त रूप देते हुए जो पूरे स्थान को अलग कर दिया। आदित्य ने अतुलनीय लापरवाही दिखाते हुए सीधे डोमेन क्षेत्र से बाहर कदम रखा। मैं आकाश और पृथ्वी की विशालता नहीं जानता, आदित्य ठंडी हँसी। असीम स्थानिक रोशनी ने हवा को भर दिया, अंतरिक्ष के माध्यम से फिसलते हुए तुरंत सेनलो दूत को घेर लिया। स्लैश एक इरादे से शून्य ब्लेड पागलों की तरह नीचे गिर गए। सेनलो दूत जम गया। भयानक मैग्मा चट्टानों की एक परत ने उसके शरीर को ढक दिया, जो अविनाशी प्रतीत होता था। अनगिनत गड़गड़ाहट के विस्फोट हुए, मैग्मा चट्टानें एक चमकदार लाल चमक उठीं, लेकिन कुछ ही क्षणों के बाद मैग्मा चट्टानें अलग होकर उखड़ने लगीं। सेनलो दूत ने अपने हाथों को फैलाया और एक पल में यहाँ की कानून ऊर्जा पूरी तरह से भड़क उठी, जिससे मैग्मा की संपत्ति के साथ विशाल हीरे बन गए, जो तैरते हुए द्वीपों से मिलते जुलते थे। मरना जैसे ही उसने लहराया, तैरते हुए द्वीप उल्काओं के बल से आदित्य की ओर टूट पड़े। आदित्य का शरीर बहते प्रकाश की धारा के समान था, जो दृष्टि से उछल हो गया था। एक गड़गड़ाहट के साथ तैरते हुए द्वीप आपस में टकरा गए, लेकिन आदित्य गायब हो गया था। अगले ही क्षण आदित्य सीधे दूत के सामने प्रकट हो गया। अतुलनीय रूप से दीप्तिमान प्रकाश और तेज तलवारें बड़े समुद्र के अंतहीन ज्वार के समान उन्मादी रूप से कट गईं।
सेनलो दूत जल्दी से पीछे हट गया। जिस स्थान में वे दोनों लड़ रहे थे, वह एक निर्वात में परिवर्तित हो गया। किसी की उसके नज़दीक जाने की हिम्मत नहीं हुई। रथों को खींचने वाले आठ सच्चे ड्रैगन धूल में कम हो गए थे, आसमान को खून की बारिश से भर दिया था, क्योंकि दुर्भाग्य से कुछ आफ्टरशॉक्स की चपेट में आ गए थे। मौत का प्रणय निवेदन, सेनलो दूत दहाड़ा। पूरा स्थान हिल रहा था, जैसे वह फटने वाला हो। भयानक चमक के साथ उसकी मुट्ठी चमक उठी और सीधे मुक्का मारा। एक अतुलनीय रूप से भयानक हमला करने की तकनीक ने विस्फोट किया, अपने नरक डोमेन के सार को अपनी मुट्ठी में केंद्रित किया। यह देखते हुए कि उनके बीच की दूरी कितनी करीब थी, आदित्य के पास बिल्कुल भी चकमा देने का कोई रास्ता नहीं था। जन्मजात तकनीकों का उपयोग करने वाले साम्राज्यवादियों के लिए वे अपने कानून की इच्छा को अपने हमलों में शामिल करेंगे, जिससे वे आश्चर्यजनक रूप से शक्तिशाली हो जाएँगे। स्वाभाविक रूप से आदित्य का चकमा देने का इरादा भी नहीं था। बुद्ध कानूनों से पैदा हुआ एक प्राचीन धर्म शरीर आदित्य के सामने प्रकट हुआ। बुद्ध की अनगिनत भुजाएँ बनी, जीत में लौट रहे बुद्धों की आभा बिखेरते हुए जैसे ही उन्होंने अपनी दीप्तिमान दिव्यता मुट्ठी के हमलों को फैलाया, सब कुछ चमक के फटने से ढक गया। हर जगह उसके हमले हुए, चीज़ें राख में बदल गईं। सेनलो दूत के भाव बदल गए। यह बव्वा इतने सारे स्रोतों को कैसे समझ सकता है और यहाँ तक कि उसके पास इतनी शक्तिशाली सहज तकनीक भी थी। दूत ज़ोर से चिल्लाया, अपनी पूरी ताकत इकट्ठा की और पागलों की तरह हमला किया। हालाँकि अनगिनत हथियारों ने इस पूरे स्थान को सील कर दिया, लताओं की तरह काम करते हुए उसे बांधने की कोशिश की। कुछ आदान प्रदान के बाद दूत पूरी तरह से असहाय हो गया और आसानी से पकड़ लिया गया। आदित्य कदम से कदम मिलाकर चला गया, उसका प्रकाश शानदार ढंग से चमक रहा था, जिससे वह अविश्वसनीय रूप से पवित्र दिखाई दे रहा था। आपकी ताकत के छोटे स्तर को देखते हुए आपने मुझे घुटने टेकने और जमा करने की हिम्मत भी की। आदित्य ने सेनलुओ दूत को देखा, जिससे सेनलुओ दूत की अभिव्यक्ति में भारी बदलाव आया। वह जल्दी से बोला, मैं परम प्राचीन अमर लोकों का व्यक्ति हूँ। मैं कसम खाता हूँ कि मैं एजियोर रहस्यवादी अमर लोकों के मामलों में फिर से हस्तक्षेप नहीं करूँगा। कृपया मुझे बख्श दो। सेनलो साम्राज्य के लोग दंग रह गए। इसके बाद उनका सदमा एक गहरे आतंक में बदल गया। यहाँ तक कि सेनलो अमर सम्राट भी घबराने लगा। उनके सम्मानित दूत वास्तव में हार गए थे। इसका क्या मतलब था? इसका मतलब यह था कि उनके सेनलो अमर साम्राज्य को एक ऐसी आपदा का सामना करने के लिए तैयार होना था जो उन्हें पूरी तरह से मिटा देगी। मैंने तुम्हें चिल्लाने के लिए कहा था, फिर भी तुमने आकाश और पृथ्वी की विशालता को न जानने के लिए मेरा उपहास किया। अब क्या होगा? आदित्य ने सेनलुओ दूत की ओर देखा। प्रकाश की तलवारें उड़ गईं, उसे भेदते हुए उस दूत को दर्द में चीखने के लिए मजबूर कर दिया क्योंकि उसका शरीर थोड़ा थोड़ा करके नष्ट हो गया था। भीड़ की अचंभित निगाहों के नीचे वह आखिरकार हवा में फीका पड़ गया, धूल में तब्दील हो गया। हर तरफ़ सन्नाटा पसरा था, सबके दिल जोरों से धड़क रहे थे। एक प्राचीन सम्राट ऐसे ही मर गया। यह उन्होंने महसूस किया कि उनका दिमाग सुन्न हो रहा है। आदित्य के अजूर मिस्टिक इमॉर्टल लोक्स में लौटने के बाद क्या वास्तव में चीज़ें इस हद तक पागल हो गई हैं?
विरोधी एक प्राचीन सम्राट था, एक ऐसा चरित्र जो अनगिनत वर्षों से अजुरे रहस्यवादी अमर लोकों में प्रकट नहीं हुआ था, फिर भी वह उसी तरह मारा गया था, इस सर्वोच्च और शानदार प्रतिभाशाली आदित्य द्वारा नष्ट कर दिया गया था। आदित्य वास्तव में कितना भयानक था। कोई भी यह विश्वास करने की हिम्मत नहीं करेगा कि आदित्य सौ साल पहले भी एक अमर राजा था। यह बस अथाह था। क्या आदित्य मज़बूत था? वह स्वाभाविक रूप से बलवान था। उनकी सूक्ष्म आत्माएँ पहले से ही उनके पूर्ण लाभ का निर्धारण कर चुकी हैं जब वह उनके समान स्तर पर लड़े थे। यह सच था कि उसने अभी हाल ही में एम्पायरियन क्षेत्र में प्रवेश किया था, लेकिन उसने अपने सभी कानूनों के मूल स्रोत को समझ लिया था। यह कुछ ऐसा था जो बहुत से साम्राज्यवादी हज़ारों या दस हज़ार वर्षों के बाद भी नहीं कर पाएँगे। उसके बाद एम्पायरियन दायरे में प्रवेश करने के ठीक बाद लिफायर एम्पायर ने उससे लड़ने के लिए लिफायर ग्रैंड फॉर्मेशन का भी इस्तेमाल किया, लेकिन लिफायर एम्पायर कोई भी लाभ हासिल करने में विफल रहा। उस समय लिफायर एम्पायरियन पहले से ही दस हज़ार से अधिक वर्षों के लिए साम्राज्य के दायरे में था। इस समय Senlo immortal empire, the sacred sun संप्रदाय और कई राक्षस जातियों के लोग जिनके साथ उनका द्वेष था, सभी ने अपने दिलों में गहरे आतंक को महसूस किया। आदित्य बहुत शक्तिशाली था। उनका भाग्य क्या होगा? सदाबहार अमर सम्राट, मातृसत्ताजी और अन्य लोगों ने अपने दिल में प्रशंसा की सांस ली। उन्हें यह भी उम्मीद नहीं थी कि आदित्य वास्तव में इतने ऊँचे स्तर पर हैं जहाँ वे केवल अपना सिर झुका सकते हैं और उन्हें घूर सकते हैं। आज से इस दुनिया में कौन उसे नहीं जानता होगा, दक्षिणी फीनिक्स मातृपुरुष नानफेंग याओयू ने आहें भरते हुए सफ़ेद कपड़ों में युवक को देखा। अतीत में आदित्य केवल एक प्रतिभाशाली जूनियर था। वह यह कल्पना करने की हिम्मत कैसे करेगी कि आदित्य के पास आज ऐसी उपलब्धियाँ होंगी? दो सौ साल पहले अमर लोकों में एक परिवर्तन हुआ। ताओ तत्व प्राचीन सम्राटों के शहर में दिखाई देने लगे, क्योंकि अनगिनत प्रतिभाओं ने उनके लिए प्रतिस्पर्धा की। वे ऐसा क्यों करेंगे? यह स्वाभाविक रूप से था क्योंकि वे एक प्राचीन सम्राट बनना चाहते थे और आकाश में सिंहासन के लिए लड़े, अमर लोकों में बेजोड़ बन गए। एज्योर मिस्टिक के दर्ज इतिहास में उन अस्तित्वों में से कई जिन्होंने उस दायरे में कदम रखा था, ने एक बार अमर क्षेत्रों को एकीकृत किया था। किसी ने उनकी अवज्ञा करने का साहस नहीं किया। हालाँकि कुछ ही रिकॉर्ड थे, किसी ने भी विशाल अमर लोगों के आधिपत्य बनने की उनकी अद्वितीय उपलब्धियों पर संदेह करने का साहस नहीं किया। इससे कोई भी बहुत अच्छी तरह से कल्पना कर सकता है कि प्राचीन सम्राट यहाँ किस प्रकार के अस्तित्व में थे। वे सर्वोच्च थे जो सच्चे शिखर पर खड़े थे और संपूर्ण विश्व को नियंत्रित करने वाले अधिपति होने के योग्य थे। और आज सदाबहार अमर साम्राज्य के शाही महल में आदित्य द्वारा एक प्राचीन सम्राट स्तर के चरित्र को सार्वजनिक रूप से मार दिया गया था। इसका क्या मतलब था? नानफेंग याओयुए कैसे नहीं समझ सकती थी? आज के बाद आदित्य का नाम एज्योर मिस्टिक में प्रसारित होगा। अब से कोई भी आदित्य को जानने से नहीं चुकेगा। दक्षिणी फीनिक्स कबीले के कई लोगों ने अपने दिलों में आह भरी, अतुलनीय रूप से स्तब्ध। नानफेंग युंगसी और नानफेंग शेंगगे को अचानक ऐसा लगा जैसे आदित्य इतने करीब लग रहे थे, लेकिन उनसे बहुत दूर। अगर वे उसके दोस्त नहीं होते तो शायद उनके पास उसके साथ खड़े होने की योग्यता भी नहीं होती। यह पात्र जो प्राचीन सम्राटों को भी मार सकता था। शिखर स्तर के अमर सम्राटों को भी उसके सामने घुटने टेकने पड़े थे।
लोगों की भारी भीड़ के बीच आदित्य को कई जाने पहचाने चेहरे नज़र आए। ली यूफेंग, बेमिंग नोंग्यू, डार्क नॉर्थ अमर सम्राट और कई अन्य। वे सभी अतुलनीय रूप से चौंक गए। हालाँकि जू क्विंदियाओ ने केवल आदित्य के साथ प्राचीन सम्राटों के शहर में बातचीत की थी, आदित्य ने उस पर जो प्रभाव डाला था वह बहुत गहरा था। साथ ही उस लड़ाई ने पहले उसे अपने शानदार सिलहूट को और भी अधिक भूलने में असमर्थ बना दिया था। चुकिंगी की आँखें थोड़ी लाल थीं, उसके दिल में अतुलनीय रूप से जटिलता महसूस हो रही थी। क्या वह पहले ही इस कदम पर पहुँच चुका है? ऐसे में वह सिर्फ़ बधाई ही दे सकती थी। उनकी खूबसूरत आँखों में आँसू साफ़ देखे जा सकते थे। वह वही था जिससे वह चुपचाप प्यार करती थी। उनके नाम ने दुनिया को हिलाकर रख दिया, कोई उन्हें नहीं जानता था। वरिष्ठ भाई किन जून मेंगचेन ने अपनी मुट्ठी कसकर भींच ली। सहस्रार परिवर्तन अमर पंथ में जो आदित्य से परिचित थे, उन सबके हृदय में अनगिनत भाव उमड़ रहे थे। यहाँ तक कि एक प्राचीन सम्राट भी उनके हाथों मर गया। सेनलुओ अमर सम्राट, क्या आज मेरी मृत्यु तिथि होने जा रही है? आदित्य ने सेनलुओ अमर सम्राट को देखा। इस समय सेनलुओ अमर सम्राट की अभिव्यक्ति मृत राख की तरह थी। सेनलुओ साम्राज्य के सभी विशेषज्ञों के चेहरे पर भय और आतंक था। यहाँ तक कि ऊपरी दुनिया के सम्मानित दूत भी आदित्य के हाथों मारे गए, वे संभवतः आदित्य के विरोधी कैसे होंगे? आदित्य के वर्तमान साधना क्षेत्र को देखते हुए उन्हें शायद उन्हें मारने के लिए केवल एक ही विचार की आवश्यकता थी। आदित्य, तुमने मेरे सेनलुओ अमर साम्राज्य से किसी को मार डाला जो ऊपरी दुनिया से है। भविष्य में तुम्हारे लिए मृत्यु से बचना भी कठिन होगा। सेनलुओ अमर सम्राट के हाव भाव बहुत खराब हो गए थे क्योंकि वह चिल्ला रहा था। वह जानता था कि आज उसकी मृत्यु निश्चित है। आप इसे नहीं देख पाएँगे, आदित्य ने शांति से उत्तर दिया। मैं अपने पूरे साम्राज्य का नेतृत्व करने और हज़ारों परिवर्तन अमर संप्रदाय को प्रस्तुत करने के लिए तैयार हूँ। इस समय सेनलुओ अमर सम्राट ने अपनी आवाज़ गुप्त रूप से उन विशेषज्ञों को प्रेषित की जो हज़ारों परिवर्तन अमर संप्रदाय के सामने खड़े थे। वर्तमान में केवल यही शक्ति उसके जीवन को बचाने की क्षमता रखती थी। स्वाभाविक रूप से वह अभी भी आदित्य के साथ सतह पर बोला, आदित्य, तुमने यह कैसे किया? इतने कम समय में आप इस दायरे में कैसे पहुँचे? आदित्य की आँखें चमक उठीं। अपनी मृत्यु से पहले सेनलुओ अमर सम्राट वास्तव में इस बारे में चिंतित थे। उसकी टेढ़ी निगाहों को घूरते हुए आदित्य तुरंत समझ गया। उसने और समय बर्बाद नहीं किया। प्रकाश की देदीप्यमान किरणें सीधे सेनलुओ अमर सम्राट के शरीर में घुस गईं, जैसा कि उनकी इच्छा थी। रुकना इस समय हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय के एक विशेषज्ञ ने गर्जना की। आदित्य ने उसकी परवाह नहीं की। जब उसने यह सुना तो इसने उसके अनुमान की और पुष्टि कर दी। सेनलुओ अमर सम्राट ने स्वर्गीय तावीज क्षेत्र से मदद मांगी होगी। प्रकाश की किरणें तेज चमक उठीं, सेनलुओ अमर सम्राट धुएँ की तरह गायब होने से पहले दर्द में चिल्लाया, धूल में बदल गया। केवल सेनलुओ अमर सम्राट के लिए ही नहीं, आदित्य की चमक ने सेनलुओ अमर साम्राज्य के सभी विशेषज्ञों को आच्छादित कर दिया। इसके बाद उन्होंने कहा, उस समय सेनलुओ अमर सम्राट ने सेनलुओ अमर साम्राज्य का नेतृत्व किया, मुझे शिकार करने के लिए कई अन्य शक्तियों के साथ गठबंधन किया।
जब से मैं वापस आया हूँ, तब सेनलुओ अमर साम्राज्य का नाम इतिहास बन जाए। जैसे ही उसकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, सेनलुओ इम्मोर्टल एम्पायर के विशेषज्ञों ने दर्द की चीखें निकाली, जैसे एक के बाद एक मरते गए, रोशनी में गायब हो गए। हालाँकि वह पहले ही उस स्तर पर पहुँच चुका था। हालाँकि अब वह जो कर रहा था, वह अपने बदला लेने के लिए कर रहा था। कोई और क्या कह सकता है? उसके बाद चोटी की आधी से अधिक शक्तियाँ उसे मारने के लिए एकत्रित हुईं। उस समय आदित्य अमर राजा के राज्य में ही था और सम्राट उसका शिकार करना चाहते थे। अब जबकि वह वापस आ गया है, कोई भी यह नहीं कह सकता था कि यह नियमों के विरुद्ध था, इस तथ्य के बावजूद कि वह प्राचीन सम्राट साम्राज्य में रहते हुए अमर सम्राटों को मार रहा था। कई लोगों ने व्यक्तिगत रूप से देखा था कि कैसे अमर सम्राट उसका शिकार करना चाहते थे। अब उसने जो कुछ भी किया, वह उन्हें उनके सिक्के में वापस कर रहा था। अमर लोगों की एक और शिखर शक्ति नष्ट हो जाती है, कई लोगों ने चुपचाप आह भरी। सेनलुओ अमर साम्राज्य मध्य क्षेत्रों के तीन महान साम्राज्यों में से एक था। लेकिन अब वहाँ के तीन साम्राज्यों में से दो पहले ही नष्ट हो चुके थे। सेनलुओ अमर साम्राज्य और नौ सम्राट अमर साम्राज्य पूरी तरह से समाप्त हो गए, उनके नाम इतिहास बन गए। यदि यह अतीत में होता तो शूटिंग सन अमर साम्राज्य निश्चित रूप से खुश होता। लेकिन अब वे उतने खुश नहीं थे जितने होने चाहिए थे, क्योंकि वे समझ गए थे कि यदि नौ सम्राटों का अमर साम्राज्य और सेनलुओ का अमर साम्राज्य नष्ट भी हो गया तो भी उनका शूटिंग सन अमर साम्राज्य कुछ ज़्यादा हासिल नहीं कर पाएगा। यहाँ आदित्य के साथ आगे चढ़ने की उनकी सारी उम्मीदें चूर चूर हो गईं। यह एक ऐसा व्यक्ति था जो प्राचीन सम्राटों को भी मार सकता था। यहाँ तक कि अगर उनमें से कोई भी प्राचीन सम्राट रीन से टूट गया तो वे आदित्य को हरा नहीं पाएँगे। यह अमर क्षेत्र आदित्य या किसी ऐसे व्यक्ति का होगा जो उसे हरा सकता है। उनका शूटिंग सन इम्मोर्टल एम्पायर केवल एक दर्शक बनने के योग्य था। शूटिंग सन अमर साम्राज्य में एक सुंदर राजकुमारी है और अब एक अमर सम्राट भी है। उसके बाद उसे एक बार स्वर्गीय दाव पवित्र अकादमी में भिक्षु बुजी द्वारा छेड़ा गया था और जब वह बुजी का शिकार कर रही थी तो उसकी मुलाकात आदित्य से हुई। अब जब उसने फिर से आदित्य को देखा तो उसे लगा जैसे वह सपने में है। सब कुछ कितना असली लगा। उसके बाद पवित्र अकादमी में वे सभी दृश्य फिर से प्रकट हुए जो उसके दिमाग में घूम रहे थे। उस समय किसने सोचा होगा कि बुजी वाले सुंदर युवक के पास आज इतनी उपलब्धियाँ होंगी। स्वर्गीय तावीज क्षेत्र के सभी विशेषज्ञों के भी भद्दे भाव थे। आदित्य ने वास्तव में उन्हें नजरअंदाज कर दिया। आदित्य स्वाभाविक रूप से उन्हें अनदेखा करना चाहता था। जैसे ही उनमें से एक बोला, आदित्य को तुरंत पता चल गया कि सेनलुओ अमर सम्राट ने अपनी मृत्यु से पहले उनसे मदद मांगी थी। वह अब भी दया कैसे दिखा सकता है? उसने प्रण किया था कि वह उन शक्तियों का शिकार करेगा जिन्होंने उन वर्षों पहले उसके विरुद्ध युद्ध में भाग लिया था और उन सभी को नष्ट कर देगा। इसमें कोई दखल नहीं दे सकता था, जैसा कि हमारे संप्रदाय के एक शिष्य से अपेक्षा की जाती है। अब जब आपके पंख कठोर हो गए हैं और साम्राज्य के दायरे में प्रवेश कर गए हैं तो आपको लगता है कि आप पहले से ही संप्रदाय के आदेशों की उपेक्षा कर सकते हैं।
स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र के विशेषज्ञों ने ठंडेपन से बात की। उस समय जब मैं संप्रदाय में था, जब इतनी बड़ी शक्तियाँ इकट्ठी हो गईं और मुझे मारना चाहती थीं, तब संप्रदाय कहाँ था? अब मैं बदला लेने के लिए खुद पर निर्भर हूँ। क्या ऐसा हो सकता है कि तुम लोग मुझे बाधित करने की योजना बना रहे हो? आदित्य व्यंग्य से बोला। स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र के विशेषज्ञ ठंडे स्वर में बोले, लेकिन उनके पास आदित्य के शब्दों का खंडन करने का कोई तरीका नहीं था। उन्हें वास्तव में उसे रोकने का कोई अधिकार नहीं था। उन सबको मार दो, आदित्य ने अपना सिर झुकाया और हवा में युद्ध को देखा जो उसके ठंडे आदेश के अनुसार रुक गया था। फोरोक जाति, शून्य पशु जाति, सफ़ेद बाघ जाति और अन्य सभी के राक्षसों के चेहरे पर आतंक था। वे विस्फोटक रूप से पीछे हट गए, भागने की तैयारी कर रहे थे। यह पता चलने के बाद कि आदित्य ने उस पौराणिक क्षेत्र में प्रवेश कर लिया है, वे समझ गए कि आदित्य के खिलाफ जीतना उनके लिए असंभव है। फ़िलहाल उनके पास पलायन ही एकमात्र विकल्प था। आदित्य ठंडी हँसी। सूक्ष्म प्रकाश ने उसके शरीर को घेर लिया जैसे उसके पीछे एक विशाल प्राचीन वृक्ष दिखाई दिया। अनगिनत बेलें तुरंत तेज़ी से फैलती हैं, जिससे तेज आवाज़ें निकलती हैं। बड़े से बड़े राक्षस लताओं द्वारा आसानी से पकड़ लिए गए थे। वे गुस्से में चिल्लाए और मुक्त होने की कोशिश में आकार में फैल गए। हेवनहोल्ड डेमन रेस ने ताकत के करतब दिखाए, लेकिन पेड़ की बेलें बहुत शक्तिशाली थीं, उन्हें सुरक्षित रूप से बंद कर दिया। फोरोक रेस पूरी तरह से बाहर हो गई, एक उन्माद में हमले शुरू कर दिए और सन गोल्ड दानव। बीस्ट रेस ने सूरज की लपटों का इस्तेमाल किया, हालाँकि वे अपना रास्ता जलाना चाहते थे। इतना होने के बावजूद पेड़ की बेलें सभी हमलों के लिए अभेद्य लग रही थीं, वे मोटी और मोटी होती गईं, उन सभी को पूरी तरह से बाँध लिया। भाग जाना, जब सम्राटों को एक प्राचीन सम्राट स्तर के अस्तित्व का सामना करना पड़ा तो क्या उनके पास बचने का मौका भी था? चीखें और चीखें हवा को किराए पर लेती हैं। अन्य जातियों के अन्य राक्षस सदमे में घूरते रहे, लेकिन कोई भी मदद के लिए आगे नहीं बढ़ा। हालाँकि वे आदित्य के तरीके से नफरत करते थे, लेकिन एक प्राचीन सम्राट के रोष के सामने कार्रवाई करने की हिम्मत कौन करेगा? अब ये सभी राक्षस राहत की सांस लेने के अलावा और कुछ नहीं कर सकते थे। सौभाग्य से वे आदित्य का शिकार करने के लिए दूसरों के साथ शामिल नहीं हुए या वे आज जीवित नहीं रह पाएँगे। या इस समय एक सुनहरी राक्षसी जानवर के रूप में एक प्रचंड हवा चली जो बिजली की गति से हवा में उड़ गई। यह जानवर एक चट्टान के रूप में था, वह हवा के माध्यम से नीचे उतरा, सीधे आदित्य की ओर उड़ रहा था। थोड़ा कमीने नीचे से परगेटरी ने कहा। उस सुनहरी चट्टान ने अचानक अपना रूप बदल लिया, एक बर्फ़ के रंग का छोटा पिल्ला बन गया जो आदित्य के आलिंगन में दौड़ पड़ा। बुहू, तुम अंत में लौट आए, नन्हा बदमाश सिसक उठा। उसे शुरू में लगा कि आदित्य मर गया है। जब तक उन्होंने फोरोक रेस और sun gold demon beast race द्वारा प्रसारित समाचार नहीं सुना, तब तक उन्हें पता चला कि आदित्य अभी जीवित थे। वह और आदित्य टेलीपैथिक रूप से जुड़े हुए थे और एक दूसरे की उपस्थिति को महसूस कर सकते थे। लेकिन उस युद्ध के बाद वह कड़ी पूरी तरह से गायब हो गई थी। उसने वास्तव में नहीं सोचा था कि आदित्य अभी भी जीवित है।
छोटे बदमाश, मैं वापस आ गया हूँ, आदित्य ने धीरे से बोलते हुए लिटिल रास्कल के सिर पर हाथ फेरा। वह पुराना राक्षस मर चुका है, नन्हा बदमाश दुख से भरी धीमी आवाज में बुदबुदाया। मुझे पता है, मैंने पहले ही जिम्मेदार दो नीच प्राणियों को मार डाला है, उन्हें भुना और खा लिया है। यह अच्छा है कि आप लौट आए हैं। यहाँ अभी भी कई बड़े राक्षस हैं, आप उन्हें संभाल सकते हैं, आदित्य बोला। छोटे बदमाश ने अपना सिर उठाया और उन बंधे हुए बड़े राक्षसों को देखा जो पागल हो रहे थे। उसका शरीर सीधे आकाश में उड़ गया क्योंकि उसने अपना असली रूप धारण कर लिया था, जो कि एक सुनहरे विशालकाय स्वर्ग का भक्षण करने वाला जानवर था, जो राजसीपन की भावना के साथ साथ एक भयानक भयावहता को भी उजागर करता था। एक फ्लैश के साथ वह सीधे sun gold demon beast race के एक बड़े दानव के सामने आया। भयानक सुनहरे प्रकाश के रूप में उसके सुनहरे पंजे दानव के सिर के खिलाफ दब गए। उसका लक्ष्य चिल्लाया क्योंकि उसके शरीर को थोड़ा थोड़ा करके निगल लिया गया था। स्वर्ग का भक्षण करने वाला पशु सूर्य, चंद्रमा और संसार के नक्षत्रों को भी खा सकता है। ऐसा कुछ भी नहीं था जिसे वे खा न सकें। बहुत जल्दी sun gold demon beast race का वह बड़ा दानव पूरी तरह से निकल गया। लिटिल रास्कल का आंकड़ा बड़ी तेजी के साथ चमक उठा, एक एक करके पेड़ की लताओं में फंसे उन बड़े राक्षसों को खाकर उन्हें अपने पोषक तत्वों में बदल दिया। कितना क्रूर, कई बड़े राक्षसों के भाव बदल गए। यहाँ के इंसानों ने भी अपने दिल को कांपते हुए महसूस किया। आदित्य भावहीन था क्योंकि उसने लिटिल रास्कल को अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हुए देखा। क्रूर दानव दुनिया वह थी जहां कमजोर को मजबूत द्वारा खाया जाएगा। अगर छोटा बदमाश उन्हें नहीं खाएगा तो वे छोटे बदमाश को खा जाएंगे। उस स्वर्ग को निगलने वाले जानवर को घूरते हुए जो उन्मत्त रूप से भक्षण कर रहा था, साथ ही सफेद रंग में उस शानदार आकृति को देखकर बहुत से लोगों ने चुपचाप अपने दिल में आहें भर लीं। उनमें से कोई भी कभी भी इस भयानक देवता आदित्य का फिर से विरोध नहीं करना चाहता था। विशाल स्थान में वृक्षों की लताओं से फंसे हुए अनेक दैत्य सम्राट थे। हालांकि वे सभी जानवरों के पोषक तत्वों को खाकर स्वर्ग में बदल गए थे। यह बस चौंकाने वाला नजारा था। कई राक्षसों ने महसूस किया कि उनके दिल कांप रहे हैं। स्वर्ग का भक्षण करने वाला जानवर एक अद्वितीय जानवर की अपेक्षा के अनुरूप था। यह वास्तव में इतने शक्तिशाली बड़े राक्षसों के सार और ऊर्जा को समाहित करने में सक्षम था और इसके शरीर में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। अंत में स्वर्ग के भक्षण करने वाले जानवर ने अपना भक्षण समाप्त करने के बाद वह वापस उस बर्फीले सफेद पिल्ले में बदल गया। जैसे ही उसने आदित्य की ओर अपना रास्ता बनाया और आलसी होकर लेट गया, उसका पेट गड़गड़ाने लगा। उसके बाद उसने अपनी आंखें बंद कर लीं और उसके शरीर से सुनहरी रोशनी चमकती हुई देखी जा सकती थी। आदित्य के चेहरे पर आश्चर्य के भाव थे। क्या यह अच्छा खाना खाने के बाद सो जाना था? पेरगेटरी, लिटिल रास्कल की देखभाल करने में मेरी मदद करें, आदित्य ने लिटिल रास्कल को पेरगेटरी को सौंप दिया। उसकी निगाहें आसमान की ओर मुड़ गईं और उसने जारी रखा, जब आप सभी पहले ही आ चुके हैं तो आप अपने आप को क्यों नहीं दिखाते? क्या छिपने का कोई मतलब है?
बहुत से लोगों ने अपने दिल की धड़कन महसूस की। अभी भी विशेषज्ञ छिपे हुए थे। भीड़ के बीच विशाल बहुमत सभी शिखरवस्था के दानव सम्राट थे, लेकिन उन्हें कुछ भी होश नहीं आया। क्या इसका मतलब यह नहीं था कि इन सभी विशेषज्ञों के पास उनसे अधिक साधना आधार थे? एक क्षण बाद तीन आकृतियाँ हवा के माध्यम से नीचे उतरीं, उस स्थान की ओर बढ़ रही थीं जहाँ जियांग कबीले एकत्रित हुए थे। उनकी निगाहें भयानक थीं जैसे कि वे सब कुछ और हर किसी के आर पार देख सकते हों। दक्षिणी क्षेत्रों का जियांग कबीला हमेशा रहस्यमय रहा है। वे लो प्रोफ़ाइल दिखाई देते थे और सत्ता हासिल करने की कोशिश नहीं करते थे, फिर भी वे दूसरों को एक अविश्वसनीय रूप से खतरनाक एहसास देते हैं। अभी तीन साम्राज्य उनके बीच में दिखाई दिए। सभी की निगाहें स्वाभाविक रूप से पलट गईं, भावनाओं की महान लहरें उनके दिलों को हिलाती हुई महसूस हुई। ये तीनों प्राचीन सम्राट स्तर पर अस्तित्व थे। अगर यह सच होता तो क्या चीज़ें बहुत भयानक नहीं होती? तीन साम्राज्य जियांग कबीले का कितना प्रभावशाली आदित्य बोला। उनके शब्दों ने निस्संदेह भीड़ की अटकलों की पुष्टि की। बहुत से लोगों ने महसूस किया कि उनका दिल जोरों से धड़क रहा है। जियांग कबीले की उत्पत्ति सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों से हुई है। यहाँ का जियांग कबीला हमारी एक सहायक शाखा है, उनमें से एक बोला। आदित्य ने चुपचाप विचार किया कि अजुरे रहस्यवादी अमर लोगों का जल वास्तव में वास्तव में गहरा था। स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र, जियांग कबीले, यिंग कबीले और कुछ अन्य लोगों को वास्तव में ऊपरी दुनिया से विरासत मिली थी। अब प्रतिबंध में ढील के बाद परम प्राचीन अमर लोगों के बहुत से विशेषज्ञ यहाँ आने लगे थे। कारण भी उसे नहीं पता। ज़ाहिर है, एज्योर मिस्टिक इमॉर्टल रेलम्स उतना सरल नहीं था जितना कि यह सतह पर दिखता था। यदि नहीं तो साम्राज्यवादियों के यहाँ आने का कोई कारण नहीं होता। एज्योर मिस्टिक के पास कोई साधन नहीं था और खेती करने वालों की औसत ताकत तुलना करने पर बहुत कमज़ोर थी। साम्राज्यवादी यहाँ क्यों आना चाहेंगे? यदि यह विशुद्ध रूप से शिष्यों की भर्ती के लिए था तो सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों में चुनने के लिए पर्याप्त से अधिक लोग होने चाहिए। ऐसा करने के लिए उन्हें प्रयास खर्च करने और यहाँ तक यात्रा करने की कोई आवश्यकता नहीं थी। हवा में अधिक विशेषज्ञ उतरे, लेकिन वे किसी अन्य बड़ी शक्तियों के पास नहीं गए। वे केवल मुस्कुराए, हम यहाँ से सिर्फ़ तमाशा देखने के लिए गुजर रहे हैं। अलग अलग दिशाओं से दस से अधिक साम्राज्य प्रकट हुए, शून्य से प्रतीत होते हैं। इस दृश्य को देखकर एज्योर मिस्टिक के सभी विशेषज्ञों ने महसूस किया कि उनके दिल बेतहाशा कांप रहे हैं। वास्तव में इतने सारे साम्राज्य अंधेरे में छिपे हुए थे। क्या ये सभी प्राचीन सम्राट पात्र हैं? उन्होंने बस यह कल्पना करने की हिम्मत नहीं की कि आज वास्तव में इतने सारे पौराणिक चरित्र वास्तव में उनके एज्योर रहस्यवादी अमर लोकों में एकत्रित हो रहे हैं। इससे उन्हें बेहद असहनीय महसूस हुआ। इतने कम समय में वे इस बात को स्वीकार नहीं कर पाए। हालाँकि आदित्य को पहले से ही पता था कि सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के कई विशेषज्ञ यहाँ आ रहे हैं।
और अब जब एज्योर मिस्टिक में इतनी बड़ी बात हो रही थी तो यह स्वाभाविक रूप से उनका ध्यान आकर्षित करेगा। इसे उनकी अमर इंद्रियों से छिपाना असंभव था। चूँकि हर कोई सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों से आया है और सभी साम्राज्यवादी हैं, आप लोग स्वाभाविक रूप से हमारे एज्योर मिस्टिक के मेहमान हैं, आदित्य शांति से बोला, वह भी इन सभी साम्राज्यों को व्यर्थ में नाराज़ नहीं करेगा। स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र के लोग बस बाहर आ जाओ। अब और छिपाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आदित्य ने सहस्र परिवर्तन अमर संप्रदाय की दिशा में दृष्टि डाली। आखिरकार वह जानता था कि स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र के लिए यह संभव था कि वह एज्योर मिस्टिक इमॉर्टल रिलम्स को उस आयाम से जोड़ने के लिए एक स्थानिक सुरंग खोल सके, जिसमें वे थे। स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र भी आ गया होगा और उस अलग आयाम में छिपा हुआ था। स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र बहुत से लोगों ने अपनी आँखें हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय की ओर घुमाई। उसके बाद एक साम्राज्यवादी हंसा, मुझे उम्मीद नहीं थी कि वे स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र से हैं। यह सोचने के लिए कि एज्योर मिस्टिक में उनके नियंत्रण में इतनी चरम शक्ति होगी। वे कई सालों से तैयारी कर रहे होंगे। शून्य से जैसे ही कई आकृतियाँ बाहर निकली, प्रकाश चमक उठा, वे सभी साम्राज्यवादी थे। उनका प्रभामंडल अत्यंत भयानक था और वे स्वर्ण वस्त्र धारण किए हुए थे, जो एक भव्य प्रताप को प्रकट कर रहे थे। वे सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों में स्वर्गीय तावीज क्षेत्र के विशेषज्ञों के अलावा और कोई नहीं थे। शून्य से प्रकट होने वाले इन साम्राज्यों पर अनगिनत निगाहें टिकी थीं। इस समय उन्हें केवल अतियथार्थवाद की भावना महसूस हुई। आज उन्होंने शुरू में सोचा था कि यह एज्योर मिस्टिक इमॉर्टल रेलम्स की सभी चरम शक्तियों के साथ इसमें भाग लेने वाली लड़ाई होगी। हालाँकि इस समय कई लोगों को यह पता चला कि शिखर शक्तियों के विशाल बहुमत में भी इसमें भाग लेने की योग्यता नहीं थी। साथ ही आदित्य को ज़ाहिर तौर पर पहले से ही पता था कि ऐसा सीन होगा। आदित्य, जो अब प्राचीन सम्राट के स्तर पर था, ने अब अजुरे रहस्यवादी अमर लोकों की चरम शक्तियों को अपनी आँखों में नहीं रखा। उन्होंने एज्योर मिस्टिक इमॉर्टल रेलम्स की चरम शक्तियों को इकट्ठा करने के लिए बुलाया और अपना बदला लेना केवल उनका पहला कदम था। इससे पहले उसने अपनी प्राचीन सम्राट स्तर की ताकत को प्रकट न करते हुए अपनी सच्ची साधना को छिपा दिया था क्योंकि वह चाहता था कि उसके सभी शत्रु उसके सामने प्रकट होकर खुद को मौत के मुँह में भेज दें। अब केवल एज्योर मिस्टिक के लोगों को एहसास हुआ कि आदित्य अब उनके समान स्तर पर नहीं थे। वह जो वापस आ गया है, वह एक प्राचीन सम्राट था, एक उच्च अस्तित्व जिसे वे केवल देख सकते थे। असंख्य डेविल द्वीप समूह के शैतान कृषक वास्तव में एवरग्रीन की शाही राजधानी में यहाँ पहुँचे हैं। तुम सब क्या चाहते हो? इस समय जियांग कबीले के एक साम्राज्य ने बात की, उसके शब्दों से सभी की आँखें चमक उठीं। असंख्य शैतान द्वीपों के शैतान किसान भी पहुँचे। हालाँकि उनकी आवाज़ का आयतन तेज नहीं था, फिर भी यह हवा के माध्यम से आसानी से यात्रा कर सकती थी। शाही राजधानी में सभी ने इसे सुना। तब वे सभी चुपचाप प्रतीक्षा करते रहे और कुछ ही समय बाद एक भयानक शैतान को क्षेत्र में प्रवेश करते हुए महसूस किया जा सकता था, जिससे उन कमज़ोर कृषकों को घुटन महसूस हो रही थी। छह सर्वोच्च शैतान हॉलों के शैतान विशेषज्ञ और शैतान क्षेत्रों को नियंत्रित करने वाले सभी शैतान सम्राट आ चुके थे, जो शैतानों की एक भयानक सेना का गठन कर रहे थे, जो अमर लोगों के गठजोड़ को टक्कर देने के लिए पर्याप्त शक्तिशाली थी। अभी एज्योर मिस्टिक में अमर, शैतान और राक्षसों में से प्रत्येक के पास एक अलग क्षेत्र था जहाँ वे सर्वोच्च थे।
डेमन गॉड माउंटेन के प्रकट होने से पहले असंख्य डेविल द्वीप पहले से ही विरोध में डेविल गेट द्वारा शेष अमर लोगों से अलग हो गए थे। मिरियड डेविल आइलैंड्स के पास जो भी ताकत थी, वह अमर लोकों में गठबंधनों के खिलाफ लड़ने में सक्षम थी। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि वे कितने शक्तिशाली थे। अभी छह सर्वोच्च शैतान हॉलों ने अपने विशेषज्ञों का नेतृत्व किया है और सभी को घेर लिया है। क्या असंख्य शैतान द्वीप भी अमर लोगों को एकजुट करना चाहते हैं और हेगमन बनना चाहते हैं? हालाँकि असंख्य शैतान कहाँ है? जियांग कबीले के लोग हंसे। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि असंख्य डेविल सॉवरेन की शैतान सेना कितनी शक्तिशाली थी, अगर कोई एम्पीरियन उनका समर्थन नहीं कर रहा था तो वे केवल उल्लेख के योग्य नहीं थे। साम्राज्य से पहले अमर सम्राट चींटियों की तरह थे। हर कोई इस बात को लेकर बहुत स्पष्ट था जब उन्होंने पहले आदित्य को अभिनय करते देखा था। केवल यह देखने के लिए कि शैतान काश्तकार सभी ने अपनी आँखें हवा में खड़े सफेद रंग की आकृति की ओर घुमाई, जब वे एक साथ झुके और दहाड़ते हुए बोले, हम शैतान शैतान को अपना सम्मान देते हैं। हम शैतान सार्वभौम को अपना सम्मान देते हैं। शैतान सेना की ओर झुककर सभी ने अभिवादन किया। इससे अनगिनत लोगों के हाव भाव झिलमिला उठे जब वे उस व्यक्ति को घूर रहे थे जिसे शैतान सेना झुका रही थी। वहाँ पर सदाहृत अमर साम्राज्य के हवाई क्षेत्र में श्वेत वस्त्रधारी आदित्य ठीक वही खड़ा था। इस समय कई लोगों के दिल अनजाने में फिर से कांप उठे। अभिवादन से छुटकारा शैतान आदित्य से विकीर्ण हो सकता है, जिससे एक भयानक दबाव पैदा हो सकता है। अपने हाथ की एक लहर के साथ सभी शैतान विशेषज्ञों ने अपना सिर झुका लिया। इस समय अनगिनत लोगों के दिल हिंसक रूप से कांपने लगे। तो यह पता चला कि आदित्य असंख्य शैतान शासक थे। उन्होंने शुरू में सोचा था कि आदित्य ऊपरी दुनिया से लौट आया था और बदला लेने के लिए उसके अनुकूल प्रमुख शक्तियों की सहायता करना चाहता था। उन्होंने सदाबहार अमर साम्राज्य, दक्षिणी फीनिक्स कबीले, मातृसत्ताजी और अन्य लोगों को उनकी मदद करने के लिए इकट्ठा किया। हालाँकि उन्होंने कभी भी अपने बेतहाशा सपनों में यह उम्मीद नहीं की थी कि आदित्य वास्तव में असंख्य शैतान शैतान बन गए हैं। असंख्य डेविल द्वीप समूह के अनगिनत शैतान विशेषज्ञ उन्हें अपना स्वामी मानते थे। यदि सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के वे साम्राज्य दिखाई नहीं देते थे तो आदित्य की शक्तियों की ताकत को देखते हुए उनके लिए अमर लोकों को जीतना और एकीकृत करना पहले से ही पर्याप्त था। यहाँ तक कि वर्तमान में शक्तिशाली सहस्राब्दी अमर संप्रदाय की तुलना उनसे नहीं की जा सकती थी। आखिरकार असंख्य डेविल द्वीपों पर लाखों शैतान उसकी बात मानेंगे। केवल यह समूह अकेले ही संपूर्ण अमर लोकों के विरुद्ध संघर्ष करने के लिए पर्याप्त था। भाई किन वास्तव में पहले से ही असंख्य डेविल द्वीपों को नियंत्रित कर चुके हैं। अब जब शैतान विशेषज्ञ यहाँ एकत्र हो गए हैं तो क्या आप बलपूर्वक नियंत्रण लेने की तैयारी कर रहे हैं? अन्य शक्तियों और विभिन्न राक्षसी जातियों को अपने अधीन करने के लिए मजबूर कर रहे हैं? जियांग जिहुआ ने पूछा। तुम्हारा भाई किन है? जैसे ही जियांग जिहुआ की आवाज सुनाई दी, आदित्य ने घूर कर देखा और ठंडेपन से बोला, क्या तुम योग्य भी हो? जियांग जिहुआ जम गया, उसका चेहरा भद्दा हो गया। आदित्य के शब्द उसके चेहरे पर चुभ रहे थे, विनम्र बिल्कुल नहीं।
लेकिन कौन यह कहने की हिम्मत करेगा कि आदित्य ने जो कहा वह गलत था? अभी आदित्य कोई ऐसा व्यक्ति था जो प्राचीन सम्राटों को भी मार सकता था। कि जियांग जिहुआ, चाहे उसकी प्रतिभा कितनी भी ऊँची क्यों न हो, वह महज एक अमर सम्राट था। आखिर क्या उनका टैलेंट आदित्य से ज़्यादा था? चूँकि आदित्य ने कहा कि वह योग्य नहीं है, स्वाभाविक रूप से उसके पास इसका खंडन करने की योग्यता भी नहीं होगी। जियांग जिहुआ ने ठंडी सांस ली। तो क्या हुआ अगर आदित्य साम्राज्यवादी थे? सार्वजनिक रूप से इस तरह अपमानित होने के कारण जियांग जिहुआ की अभिव्यक्ति बेहद बदसूरत हो गई थी। वह ठंडेपन से बोला, आप वास्तव में अलग हैं। अब आप पहले से ही अपनी पीढ़ी के अपने साथियों को हे दृष्टि से देखने लगे हैं। आदित्य की नज़रें जियांग जिहुआ पर टिकी थीं, उसकी भयानक निगाहें हर चीज़ में घुस गई थीं। इस समय जियांग जिहुआ ने केवल खुद को एक अजीब दुनिया में प्रवेश करते हुए महसूस किया। यह ऐसा था जैसे उसके दिमाग में सब कुछ आदित्य द्वारा देख लिया गया हो। वापस प्राचीन सम्राटों के शहर में, क्या तुम वही हो जिसने मुझे तब उजागर किया जब मैंने कृपान तलवार अमर राजा के रूप में पहचान बनाई? जियांग जिहुआ के दिमाग में आदित्य की आवाज़ गूंज उठी, जिससे उसकी आँखें संकरी हो गईं। उसकी अभिव्यक्ति बदल गई, क्या तुम मुझे उत्तेजित कर रहे हो? हम जियांग जिहुआ के दिमाग में बड़बड़ाते हुए आदित्य ने ठंडी सांस ली। इससे पहले जियांग जिहुआ के हाव भाव में हर सूक्ष्म परिवर्तन को आदित्य ने स्पष्ट रूप से देखा था। सत्य की उनकी आँखें सभी झूठ और भ्रमों को पार करने में सक्षम थीं। ऐसा लगता है कि उसने जो अनुमान लगाया था वह सही था। जिस व्यक्ति ने अपनी पहचान उजागर की, वह जियांग जिहुआ था। जियांग कबीले के पास गुप्त कलाएँ थीं जो उन्हें दूसरों के अमर भाव प्रसारण को रोकने में सक्षम बनाती थीं। जब वह कृपान तलवार अमर राजा था तो उसकी पहचान उजागर और प्रकट हुई थी। इसके बारे में लंबे समय तक सोचने के बाद उसे पहले से ही संदेह था कि जियांग जिहुआ ने ऐसा किया है। मैं उसकी जान ले रहा हूँ, आदित्य ने जियांग जिहुआ को नहीं देखा, बल्कि वह जियांग कबीले के तीन साम्राज्यों को देख रहा था। वास्तव में उसे जियांग जिहुआ को देखने की कोई ज़रूरत नहीं थी। उसकी वर्तमान स्थिति और खेती के आधार को देखते हुए उसे जियांग जिहुआ को खत्म करने के बारे में सोचना होगा। यदि यह इस तथ्य के लिए नहीं था कि जियांग कबीले के यहाँ साम्राज्य थे तो वह पहले ही ऐसा कर चुका होता। कितना बेशर्म जियांग कबीले के एक बुज़ुर्ग ने शिष्टता से बात की। बहुत दूर मत जाओ। आदित्य, तुम ऐसा किस आधार पर कर रहे हो? जियांग जिहुआ ने ठंडेपन से आदित्य को देखा। वह किस प्रकार का चरित्र था? वह जियांग कबीले के सबसे सर्वोच्च प्रतिभाओं में से एक थे और उनके भविष्य के कबीले नेता बनने का एक उच्च अवसर था। हालाँकि यहाँ उन्हें इस तरह बेइज्जत किया गया। इस आधार पर कि जब आप प्राचीन सम्राटों के शहर में वापस आए थे, तब आपने मेरे जीवन को नुकसान पहुँचाने का प्रयास किया था, आदित्य बोला। कौन साबित कर सकता है कि जिसने आपकी पहचान बताई वह मैं था? जियांग जिहुआ ने शानदार ढंग से बात की। सबूत की ज़रूरत नहीं है। आप जानते हैं कि आप वह हैं, और मुझे यकीन है कि मैं सही हूँ। यह पहले से ही काफ़ी है।
आदित्य ने अत्याचारी उत्तर दिया, मुझे यकीन है कि मैं सही हूँ। वह पहले से ही काफ़ी था। आदित्य की बातें कितनी दबंग और अत्याचारी थीं। उन्होंने पूरी तरह से बाकी सब चीज़ों की अवहेलना की, उन्हें अपने अपराध को स्वीकार करने के लिए सबूत या किसी की आवश्यकता नहीं थी। चूँकि उसे यकीन था कि वह सही है, वह पहले से ही काफ़ी था। आदित्य ऐसा इसलिए कहेगा क्योंकि मूल रूप से खोजने के लिए कोई सबूत नहीं था। लेकिन वह जानता था कि यह निश्चित रूप से जियांग जिहुआ थी। जियांग कबीले के लोग हमेशा लो प्रोफ़ाइल रखते थे और अत्यधिक रहस्यमय थे, लेकिन शुरू से ही वह पहले से ही उनके प्रति बेहद सावधान महसूस करता था। उसके बाद शुरुआत में जियांग जिहुआ के छोटे भाई जियांग जियू दक्षिणी फीनिक्स कबीले के वंशानुक्रम के आधार पर उनसे परिचित हुए और उन्हें कई बार जियांग कबीले में जाने के लिए आमंत्रित किया। उस समय उन्होंने महसूस किया कि जियांग कबीले के पहले से ही कुछ संदिग्ध उद्देश्य थे और अब ऊपरी दुनिया के जियांग कबीले के तीन साम्राज्य यहाँ उतरे। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि उन्होंने अपनी असली ताकत को कितनी गहराई तक छुपाया है। आप मेरे जियांग कबीले के किसी व्यक्ति को सिर्फ़ इसलिए मारना चाहते हैं क्योंकि आपको यकीन है कि आप सही हैं। क्या आपको लगता है कि हम सहमत होंगे? जियांग कबीले के एक साम्राज्यवादी ने ठंडेपन से बात की। तो क्या हुआ अगर आदित्य ने पहले एक साम्राज्य को मार डाला? वह केवल एक साधारण साम्राज्य था। उनके लिए वे तीन अत्यंत शक्तिशाली विशेषज्ञ थे जिन्हें यहाँ इस निचली दुनिया में भेजा गया था। इसके अलावा सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों में उनकी ताकत को देखते हुए उनकी आँखों में वास्तव में एक नीला रहस्यवादी बिल्कुल नहीं था। हालाँकि यह आदित्य भी एक साम्राज्यवादी था, लेकिन अगर यह स्थान सर्वोच्च प्राचीन अमर क्षेत्र होता तो वे उसके बारे में लानत नहीं दे सकते थे। ऐसा इसलिए क्योंकि इस जगह पर जाने पर पाबंदी थी। उनका मानना था कि यही वजह रही होगी कि आदित्य ने यहाँ उनके साथ इतनी बेशर्मी से पेश आने की हिम्मत की। भले ही आप सभी सहमत न हो, मुझे उसे मारना होगा। जिस मनमुटाव को सुलझाना है, उसे सुलझाना ही होगा, चाहे कुछ भी हो जाए। आदित्य ने जारी रखा। आपके नीचे और भी लोग हैं। उस मामले में अगर हम पूरी तरह से सहार पर जाते हैं तो आपके लिए हमारे लिए चीज़ें आसान हो जाएँगी। एक जियांग कबीले के साम्राज्य ने ठंडेपन से धमकी दी। मुझे आपके शब्द याद हैं, आदित्य ने बोलने वाले की ओर देखा। उसने उनसे बात करना जारी नहीं रखा। इसके बाद वह स्वर्गीय तावीज क्षेत्र की दिशा में बदल गया। मैं पहले से ही जानता हूँ कि सर्वोच्च प्राचीन अमर क्षेत्र में स्वर्गीय तावीज क्षेत्र कहाँ स्थित है। अब जबकि मैं एक बार मर चुका हूँ, मेरे और स्वर्गीय तावीज क्षेत्र के बीच भाग्य और कर्म का कोई भी संबंध पहले ही टूट चुका है। लेकिन फिर भी मैंने अतीत में स्वर्गीय तावीज क्षेत्र का आभार प्राप्त किया है और इसलिए मैं स्वर्गीय तावीज क्षेत्र के विरुद्ध युद्ध में प्रवेश करने को तैयार नहीं हूँ। मैं वास्तव में आशा करता हूँ कि स्वर्गीय तावीज क्षेत्र जून मेंगचेन और अन्य कैदियों को रिहा कर सकता है। आदित्य की बातें सच्ची थीं। हालाँकि आज के स्वर्गीय तावीज क्षेत्र के कार्यों को गलत नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि उनका मूल उद्देश्य स्पष्ट रूप से कुछ बेकाबू कारकों और कारणों के कारण नीला रहस्यवादी अमर क्षेत्र पर आधिपत्य और दावा करना था। यह नीति थी वह उस रास्ते पर चलेगा जो स्वर्गीय तावीज क्षेत्र से अलग दिशा में था। चूँकि यह मामला था, तब उनके बीच के सभी संबंध तोड़ दिए जाएँ।
जब तक स्वर्गीय तावीज क्षेत्र जून मेंगचेन और बाई वुया को बख्शने के लिए तैयार था, वह अपनी मृत्यु के बाद हुई सभी शिकायतों को साफ करने की अनुमति दे सकता था। यदि अजुरे रहस्यवादी अमर लोगों के नियंत्रण पर वर्चस्व के लिए युद्ध में वे फिर से एक दूसरे का सामना करते हैं, तो वे अपने स्वयं के तरीकों का उपयोग करते हुए निष्पक्ष रूप से एक दूसरे के खिलाफ संघर्ष करेंगे। लेकिन अगर स्वर्गीय तावीज क्षेत्र कैदियों को रिहा करने के लिए तैयार नहीं था, उस स्थिति में जून मेंगचेन की खातिर, अपने वरिष्ठ भाई बाई वुया की खातिर स्वर्गीय तावीज क्षेत्र केवल एक विरोधी नहीं होगा जो उसके खिलाफ संपूर्ण अमर लोगों पर नियंत्रण के लिए होड़ कर रहा था। वे वास्तव में अपरिवर्तनीय रूप से उसके शत्रु होंगे। हम देशद्रोहियों को आसानी से कैसे रिहा कर सकते हैं? हालाँकि चूँकि वे हमारे संप्रदाय के सदस्य हैं, यदि आप और वे फिर से प्रस्तुत करने के लिए तैयार हैं, तो स्वर्गीय तावीज क्षेत्र स्वाभाविक रूप से आप सभी को हमारे रैंकों में प्राप्त करने और सभी पिछली शिकायतों को भूल जाने से अधिक खुश है। स्वर्गीय तावीज क्षेत्र के एक साम्राज्य ने शांति से बात की। यह इतना सरल कैसे हो सकता है कि वे चाहते हैं कि कैदियों को रिहा कर दिया जाए? कोई बात नहीं, स्वर्गीय तावीज क्षेत्र को सर्वोच्च प्राचीन अमर क्षेत्र में स्वयं के लिए एक क्षेत्र माना जाता था। ये सभी लोग स्वर्गीय ताबीज के दायरे के शिष्य थे, वे इस तरह संप्रदाय को कैसे धोखा दे सकते हैं? वे रियाल्म लॉर्ड को किस रूप में लेते थे? या हो सकता है वे यह भी नहीं जानते कि एक रियाल्म लॉर्ड किस तरह का अस्तित्व था। अब जब एज्योर मिस्टिक के नियम बदल गए हैं और प्रतिबंध में ढील दी गई है, इसने उनकी मूल योजनाओं को पूरी तरह से बाधित कर दिया है। एज्योर मिस्टिक को एकीकृत करना अतीत की तरह महत्वपूर्ण नहीं था, लेकिन फिर भी यह तब भी उपयोगी था यदि वे इस दुनिया को एकजुट कर सकें। किसी भी मामले में यह देखते हुए कि उन्होंने वर्षों में कितना प्रयास किया था, स्वाभाविक रूप से वे नहीं चाहते थे कि वे सभी प्रयास व्यर्थ जाएँ। यह है। उन्होंने अभी भी इसे अस्वीकार करना चुना है। आदित्य के मन में आह भर गई। उसने अपनी निगाह जून मेंगचेन और बाई वुया की ओर घुमाई। उसके सफेद वस्त्र लहराते ही हवा चली। वह वहीं खड़ा था, कोई नहीं जानता था कि वह क्या सोच रहा है। क्या स्वर्गीय तावीज क्षेत्र सुनिश्चित है कि आप ऐसा करना चाहते हैं? आदित्य ने फिर पूछा। साम्राज्य के शब्द नौ विशाल देगों के समान भारी हैं, स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र के चार साम्राज्य कैसे समझौता करना चुन सकते हैं? आदित्य के पास उन्हें समझौता कराने की योग्यता नहीं थी। ठीक है, चूँकि यह मामला है, मेंगचेन सीनियर बाई, तुम लोग मेरा थोड़ा और इंतजार करो। मैं भविष्य में अवश्य तुम्हारी रक्षा करूँगा। आदित्य ने जून मेंगचेन और बाई वुया को घूर कर देखा। वरिष्ठ भाई, मैं आपकी प्रतीक्षा करूँगा, जून मेंगचेन खूब मुस्कुराई। हालाँकि उन्हें कैद कर लिया गया था, यह देखकर कि आदित्य जीवित थे और यह शक्तिशाली था, उन्हें बहुत खुशी हुई। वह सचमुच खुश था। उन्हें अपने बड़े भाई किन की बातों पर विश्वास था। चूँकि आदित्य ने कहा कि वह उन्हें बचा लेगा, इसलिए वह ऐसा जरूर करेगा। सही, बाई वुया ने सिर हिलाया, केवल एक ही शब्द कहा। आदित्य ने अब स्वर्गीय तावीज क्षेत्र के विशेषज्ञों की ओर नहीं देखा। उन्होंने यहाँ एकत्रित सभी प्रमुख शक्तियों पर एक दृष्टि डाली। मैंने, आदित्य ने आज एक विशेष कारण से सभी को यहाँ बुलाया है।
सबसे पहले यह बदला लेने के लिए था और दूसरा यह एज्योर मिस्टिक को एकजुट करने के लिए है। हमारे इतिहास से प्राचीन सम्राटों ने कई बार अमर लोगों को एक किया था और गौरवशाली युगों के अभिलेखों को पीछे छोड़ दिया था। आज मैं उनके नक्शेकदम पर चलने की योजना बना रहा हूं और एज्योर मिस्टिक के एकीकृत होने की इच्छा रखता हूं। वर्तमान अराजक स्थिति को समाप्त कर रहा हूं। संबंधित शक्तियों के बीच सभी आपसी वैमनस्य को समाप्त कर रहा हूं। इस अराजक दुनिया में जहां जीनियस वर्चस्व के लिए एक दूसरे के खिलाफ प्रतिस्पर्धा करते हैं, साथ ही एज्योर मिस्टिक में डाओ तत्वों की उपस्थिति के साथ दुनिया को एकजुट करना इतना आसान कैसे हो सकता है, कोई बोला। यह ठीक इसी कारण से है कि अमर लोगों को एकीकृत करना आवश्यक है। एज्योर मिस्टिक इमॉर्टल रियल्म के नियम बदल गए हैं और नए नियम स्थापित करने का समय आ गया है। अब यह हमारे एज्योर रहस्यवादी अमर लोकों में पैदा हुए कई नायकों के साथ साधना की एक महान अवधि होनी चाहिए। दाओ तत्वों की विरासत हासिल करने के लिए एक दूसरे को मारने की आवश्यकता क्यों है? चीजें अब अतीत से अलग हैं। ऊपरी दुनिया के साम्राज्य यहाँ आते रहेंगे। यहाँ तक कि अगर आप में से एक प्राचीन सम्राट साम्राज्य में कदम रखता है तो क्या आप सुनिश्चित हो सकते हैं कि आप अजय होंगे और सभी आक्रमणकारियों को पराजित कर सकते हैं? केवल मेरे साथ उपस्थित होने पर ही मैं ऐसा होने का दावा कर सकता हूं। दाओ तत्वों की विरासत के लिए एक दूसरे को मारने का क्या मतलब है? यदि आपका डाव सही है तो आप स्वाभाविक रूप से सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों की ओर बढ़ने और रास्ता खोजने में सक्षम होंगे। आदित्य ने आगे कहा, हमारे विशाल एज्योर मिस्टिक में अनगिनत विशेषज्ञ हैं। हालांकि सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के अलावा क्या एज्योर मिस्टिक में कोई है जो मुझसे ज्यादा मजबूत है? मैं एज्योर मिस्टिक को एकजुट करना चाहता हूं, लेकिन यह मेरी अपनी स्वार्थी महत्वाकांक्षाओं के कारण नहीं है। तुम लोग मेरे लिए बेकार हो, मुझे और अधीनस्थों की आवश्यकता नहीं है। जहां तक कृत्य की महिमा की बात है, मैं इसे और भी अधिक तिरस्कार की दृष्टि से देखता हूं। ऊपरी दुनिया में मुझे एक क्षेत्र का आधिपत्य भी माना जा सकता है, एक विश्व महल का स्वामी जिसके अधीन लाखों रिपोर्टिंग हैं। यदि मैं एज्योर मिस्टिक को एकीकृत करता हूं तो मेरा अधिकार और स्थिति उससे कम नहीं है। इसलिए ऐसा करने का मेरा कारण व्यक्तिगत लाभ के लिए नहीं है। मैं केवल एज्योर मिस्टिक को मजबूत बनाना चाहता हूं। उन शक्तियों के लिए जो मुझे प्रस्तुत करने के इच्छुक हैं, वे मेरी सुरक्षा प्राप्त करेंगे, लेकिन उन्हें मेरे आदेशों का पालन करने की भी आवश्यकता होगी। आप सभी इस पर ठीक से विचार कर सकते हैं। विभिन्न प्रमुख शक्तियों के विशेषज्ञों ने जब यह सुना तो उनके हृदय कांप उठे। एज्योर मिस्टिक के इतिहास में यह सच था कि कई प्राचीन सम्राटों ने एक बार दुनिया को एकजुट किया था, लेकिन वे अंततः अन्य स्थानों पर चले गए। सच में हैसियत और अधिकार उस स्तर के पात्रों के लिए कुछ भी नहीं रखते थे। अभी आदित्य ने पहले से ही असंख्य शैतान द्वीपों, सदाबहार अमर साम्राज्य और दक्षिणी फीनिक्स कबीले, मातृसत्ता जी और कई अन्य लोगों का नियंत्रण हासिल कर लिया है, स्पष्ट रूप से उनका अनुसरण करने के लिए तैयार थे। उनके बैनर तले पहले से ही अमर लोगों की आधी से अधिक प्रमुख शक्तियों ने उनके सामने समर्पण कर दिया है।
यदि अन्य ने समर्पण कर दिया तो वे इस शक्तिशाली गठबंधन में शामिल हो सकेंगे। यदि उन्होंने समर्पण करने से इनकार कर दिया तो वे उसकी सुरक्षा प्राप्त करने में सक्षम नहीं होंगे और इस अराजक स्थिति में उनकी सेना की ताकत लगातार कमज़ोर होती जाएगी। यह विशेष रूप से तब होता था जब आदित्य के मातहत उन पर भविष्य में दबाव डालते थे। उनका समर्थन करने वाला कोई नहीं होगा। इसलिए उन्हें इस पर गंभीरता से विचार करने की ज़रूरत थी। मेरे स्वर्गीय तावीज दायरे ने एज्योर मिस्टिक में हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय की स्थापना की है और हम भी दुनिया को एकजुट करने की इच्छा रखते हैं। जो लोग हमें प्रस्तुत करने के इच्छुक हैं, वे सभी स्वर्गीय तावीज क्षेत्र द्वारा संरक्षित होंगे। स्वर्गीय तावीज क्षेत्र के एक साम्राज्य ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, स्वर्गीय तावीज क्षेत्र सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों में एक प्रमुख शक्ति है और हमने अनगिनत वर्षों से एज्योर मिस्टिक की शाखाएँ खोली हैं, यहाँ तक कि एक और अलग आयाम खोल रहे हैं। इसके अलावा, भविष्य में यहाँ आने वाले सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के केवल और साम्राज्य होंगे। हर कोई आप सबसे अच्छा अपना चुनाव बुद्धिमानी से करते हैं। कौन हमारे जियांग कबीले का पालन करने को तैयार है? जियांग कबीले के एक साम्राज्यवादी ने बात की। कई अन्य तटस्थ साम्राज्यों के चेहरों पर रुचि के भाव थे। अभी तीन शिखर शक्तियाँ इस अमर क्षेत्र पर नियंत्रण कर रही थीं। बहुत दिलचस्प। इस दुनिया की प्रमुख शक्तियाँ कैसे चुनेंगी? इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वे कैसे चुनते हैं, वे निश्चित रूप से दो अन्य शक्तियों को अपमानित करेंगे। क्या वे इतना गुस्सा सह सकते थे? माई आस्कहाट टेंपल एज्योर मिस्टिक पर नियंत्रण के लिए इस विवाद में भाग नहीं लेगा। आस्कहाट मंदिर के श्रद्धेय ने अपनी हथेलियों को आपस में दबा लिया। आदरणीय वर्तमान स्थिति को देखते हुए क्या आस्कहाट मंदिर स्वतंत्र रूप से जीवित रह सकता है? यदि आप नहीं चुनते हैं तो आप केवल नष्ट होने की प्रतीक्षा कर रहे हैं। जियांग कबीले के साम्राज्य ने शांति से बात की। रेवरेंड के दिल की स्थिति असाधारण है। आस्कहाट मंदिर एक पवित्र मैदान है और यदि रेवरेंड नियंत्रण के विवाद में भाग लेने के इच्छुक नहीं हैं, तो मैं आप सभी को बाध्य नहीं करूँगा। मैं किन अशहाट मंदिर को सभी अराजकता से बचाने के लिए तैयार हूँ और अगर कोई आस्कहाट मंदिर की शांति और शांति को भंग करने की हिम्मत करता है तो यह मेरे लिए दुश्मन बनाने के बराबर होगा। आदित्य ने कहा, उसके शब्दों ने जियांग कबीले के उस साम्राज्य की ओर ध्यान आकर्षित किया। क्या उसके शब्द उसके लिए चुनौती नहीं थे? उन दोनों के द्वारा बोले गए शब्दों ने स्पष्ट रूप से उनके व्यवहार में अंतर दिखाया। यह बूढ़ा आदमी सरकिन को धन्यवाद देने के लिए आस्खाट मंदिर का प्रतिनिधित्व करता है। आदरणीय श्रद्धेय ने अपनी हथेलियों को एक साथ दबाया और प्रणाम किया। आदरणीय बहुत विनम्र है, आदित्य ने प्रणाम किया। उसके बाद एसके हार्ट मंदिर ने उसकी ओर से लड़ाई लड़ी। अब यही करना उसे करना चाहिए था। यह देखते हुए कि अमर लोग अब कितने अराजक हैं, मैं भी अपने माथतों की लाशों के अनावश्यक रूप से मरने की उम्मीद नहीं करता। मैं सामान्य प्रवृत्ति का पालन करने को तैयार हूँ। मेरा डार्क नॉर्थ अमर साम्राज्य सदाबहार अमर साम्राज्य के नक्शेकदम पर चलने को तैयार है।
विचार करने के बाद डार्क नॉर्थ अमर सम्राट बोला, आदित्य और उसकी बेटी योहुआंग के बीच संबंध था और वह नोंग्यू का अच्छा दोस्त भी था। इसलिए अगर उन्हें वास्तव में चुनाव करना होता तो वे स्वाभाविक रूप से आदित्य के साथ खड़े होते। यह चुनाव करने के लिए धन्यवाद, अंकल आदित्य ने डार्क नॉर्थ अमर सम्राट से बात की, उन्हें अंकल के रूप में संदर्भित करते हुए उन्हें एक वरिष्ठ के रूप में माना। इसके कारण कई लोगों की आँखों में अजीब भाव दिखाई दिए। डार्क नॉर्थ अमर सम्राट ने यह सुनने के बाद और अधिक आराम महसूस किया। चूँकि डार्क नॉर्थ अमर सम्राट प्रस्तुत करने के लिए तैयार है, हमारे सौ शोधन संप्रदाय और जेडस्टेज अमर पैलेस स्वाभाविक रूप से भी इच्छुक हैं क्योंकि हम एक गठबंधन हैं, सौ शोधन संप्रदाय के नेता ने अपना दृष्टिकोण व्यक्त किया। जेडस्टेज इमोर्टल पैलेस मालकिन ने भी आदित्य को सिर हिलाया। हम आदित्य ने उन दोनों को सिर हिलाया। उत्तरी क्षेत्रों के लिए वह पहले से ही वहाँ पचास परसेंट शक्तियाँ प्राप्त कर चुका था। हमारा अराजक आकाश संप्रदाय जियांग कबीले को प्रस्तुत करने को तैयार है, अराजक आकाश संप्रदाय के विशेषज्ञों ने व्यक्त किया। जियांग कबीले के साम्राज्य मुस्कुराए, एक बुद्धिमान विकल्प। इसके बाद विभिन्न शक्तियों ने अपने तेवर व्यक्त किए। मध्य प्रदेशों का शूटिंग सन अमर साम्राज्य आदित्य को समर्पित करने को तैयार था। Thunder god hall, snowdrift sage hall, स्काइनेबल सेक्रेड कल्ट सभी ने जियांग कबीले को प्रस्तुत करने के लिए चुना। जहाँ तक पश्चिम की कुछ प्रमुख शक्तियों के साथ साथ बीस्ट गॉड संप्रदाय की बात है तो उन्होंने हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय को स्वीकार करना चुना। जैसा कि जियांग कबीले के साम्राज्य ने कहा है, ऐसे अराजक समय में सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों से और भी अधिक साम्राज्य यहाँ दिखाई देंगे। यदि कोई एक बड़ी शक्ति को प्रस्तुत नहीं करता है और स्वतंत्र रूप से जीवित रहने की इच्छा रखता है तो वे केवल प्रतीक्षा कर रहे हैं, नष्ट हुआ। उजाड़ पर्वत श्रृंखला की दानव दौड़ वहाँ वापस जाने और फिर से अमर क्षेत्र में प्रवेश नहीं करने के लिए तैयार हैं। अधिक शक्तिशाली बड़े राक्षसों में से एक बैस बोला। उस समय जब दानव भगवान पर्वत प्रकट हुए, उजाड़ पर्वत श्रृंखला से राक्षसी जातियों ने पूरी ताकत के आक्रमण में अमर लोकों में प्रवेश किया। इस समय वे परिस्थितियों से विवश थे। उनकी कई शक्तिशाली राक्षसी जातियाँ मार दी गईं, जिससे उनकी कुल शक्ति क्षीण हो गई, लेकिन वे भी मनुष्यों के अधीन होने को तैयार नहीं थे। इसलिए वे केवल पीछे हटने का विकल्प चुन सकते थे। उजाड़ पर्वत श्रृंखला पर लौटें। बहुत से लोग ठंडे हंसे। अमर लोगों की वर्तमान स्थिति पहले से ही ऐसी थी। वे कैसे पीछे हट सकते थे क्योंकि वे पीछे हटना चाहते थे। लेकिन फिर भी प्रमुख शक्तियों ने कुछ नहीं कहा। राक्षसी जातियों द्वारा इस चुनाव के परिणाम भविष्य में स्वयं प्रकट होंगे। आज विभिन्न प्रमुख शक्तियों के अनगिनत विशेषज्ञ सदाबहार अमर साम्राज्य की शाही राजधानी में एकत्रित हुए। आदित्य ने दबंगई से बदला लिया और कई सम्राटों को मार डाला, यहाँ तक कि एक साम्राज्य को भी नष्ट कर दिया, लेकिन अंतिम निष्कर्ष यह था कि अंत में तीन सही मायने में सर्वोच्च शक्तियों की स्थापना हुई, जो संतुलन की त्रिपक्षीय थी। आदित्य ने हवा में खड़े होकर यहाँ सभी विशेषज्ञों को देखा। आज किसी के लिए भी अजुर रहस्यवादी अमर लोगों को एकीकृत करना असंभव था क्योंकि जियांग कबीले और स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र दोनों के साम्राज्य बाहर खड़े थे।
ऐसे में ज़ाहिर तौर पर उनके लिए लड़ाई शुरू करना नामुमकिन था। यदि नहीं तो उसकी जीत या हार की परवाह किए बिना उसके दोस्तों और परिवार के लोगों का नुकसान होगा। चूँकि सभी ने चुना है कि किसे साथ देना है तो आज इस मामले को समाप्त कर दें। तुम लोग अब जा सकते हो, आदित्य ने अपना हाथ हिलाया, अतुलनीय रूप से लापरवाह। उस समय युद्ध में भाग लेने वाले सभी शत्रु उसके द्वारा नष्ट कर दिए गए थे। अगला, एज्योर मिस्टिक को एकीकृत करना ही एकमात्र चीज़ बची थी। इसके अलावा, उसे अभी जून मेंगचेन और बाई वुया को बचाना है। स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र के विशेषज्ञों ने आदित्य पर नज़र डाली। क्या आदित्य जारी कर रहा था निष्कासन आदेश? आदित्य, क्या तुम वास्तव में संप्रदाय में वापस नहीं आने के लिए दृढ़ हैं? स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र के साम्राज्य कुछ अनिच्छुक महसूस करते थे। अगर आदित्य उनके साथ फिर से जुड़ जाता है तो जियांग कबीले को क्या खतरा हो सकता है? वे अपने विरोधियों को सीधे स्टीम रोल कर सकते थे और एज्योर मिस्टिक को एकजुट कर सकते थे और अधिक समय या प्रयास बर्बाद करने की कोई आवश्यकता नहीं थी। अगर जून मेंगचेन और अन्य लोगों को जरा सी भी चोट लगती है तो मैं यहाँ पूरे स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र को उनके साथ दफन कर दूँगा, आदित्य ठंडेपन से बोला। स्वर्ग के ताबीज क्षेत्र के चार साम्राज्यों ने बेरहमी से उसकी ओर देखा, उनकी आँखें मारने के इरादे से टिमटिमा रही थीं, मानो वे आदित्य को यहीं और अभी खत्म करने के अलावा और कुछ नहीं चाहते थे। आदित्य, तुम इसे पछताओगे, स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र के एक साम्राज्य ने उत्तर दिया। उसके बाद उन्होंने अपना हाथ हिलाया और हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय के विशेषज्ञों को दूर ले गए। विदाई जियांग कबीले ने उन लोगों का भी नेतृत्व किया जिन्होंने उन्हें सौंप दिया। हवा कांपने लगी, मिरियड डेविल द्वीप समूह के विशेषज्ञ जो उन्हें घेर रहे थे, सभी ने उनके जाने के रास्ते खोल दिए। शाही राजधानी में एकत्र हुए लोगों को कुछ हताशा और निराशा महसूस हुई जैसे कि उन्होंने कुछ खो दिया हो। आज जो कुछ हुआ उसने हर चीज़ की उनकी समझ को उलट दिया। प्राचीन सम्राट भी मर सकते थे। साथ ही इतने सारे प्राचीन सम्राटों के प्रकट होने के साथ यह केवल एक चौंकाने वाला दृश्य था। दुख की बात है कि एज्योर मिस्टिक को एकजुट करने की लड़ाई अभी भी अंत में नहीं लड़ी गई थी। लेकिन जो भी हो, सदाबहार अमर साम्राज्य में आज यहाँ जो कुछ हुआ वह पहले से ही इतिहास के इतिहास में प्रवेश करने के लिए पर्याप्त था। प्राचीन सम्राटों के बारे में बहुत कम अभिलेख थे, लेकिन आज उन सभी ने देखा कि कैसे आदित्य ने व्यक्तिगत रूप से एक प्राचीन सम्राट को मार डाला था और इस जीवित किंवदंती की भव्यता को देखा था। अब से एक हज़ार साल बाद यह निश्चित रूप से एज्योर रहस्यवादी अमर लोगों की एक पौराणिक कहानी बन जाएगी, जो इतिहास में अपनी छाप छोड़ेगी। लगभग 200 वर्षों की इस समय अवधि में पिछला युद्ध और यह घटना सभी ऐतिहासिक मामले थे। कुछ उदासी के साथ बहुत से लोग चले गए। कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने सदाबहार अमर साम्राज्य में पीछे रहने का फैसला किया। चूँकि दुनिया अब तीन भागों में विभाजित हो गई थी, आदित्य स्पष्ट रूप से सदाबहार अमर साम्राज्य को अपनी शक्ति के आधार के रूप में उपयोग करेंगे। हो सकता है सदाबहार अमर साम्राज्य की यह शाही राजधानी भविष्य में एक अभूतपूर्व राजसी शहर बन जाए। जिन प्रमुख शक्तियों ने आदित्य को समर्पण कर दिया, उन्होंने साथ नहीं छोड़ा और वे अभी भी घबराहट से भरे हुए थे।
यह विशेष रूप से शूटिंग सन अमर साम्राज्य के लिए ऐसा था। इस समय अमर लोकों में मामलों की स्थिति को देखते हुए शिखर स्तर के अमर सम्राट अब महत्वपूर्ण नहीं रह गए थे। स्थिति को तय करने की योग्यता केवल साम्राज्यवादियों के पास थी। आज आदित्य ने प्राचीन सम्राट के स्तर पर एक पात्र की हत्या करते हुए अत्यधिक ताकत का प्रदर्शन किया और अमर लोकों में 50 परसेंट से अधिक शक्तियाँ उसके नियंत्रण में थीं। हालाँकि अभी भी इतनी सारी शक्तियाँ क्यों थीं जिन्होंने हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय और जियांग कबीले को प्रस्तुत करना चुना? क्योंकि आदित्य केवल एक साम्राज्य था जबकि अन्य पार्टियों में एक से अधिक साम्राज्य थे। इसलिए इसने कई प्रमुख शक्तियों के विकल्पों को प्रभावित किया। यहाँ तमाशा देखने आए तटस्थ साम्राज्यवादी भी चले गए। अधिक से अधिक दानव जातियाँ जिन्होंने अमर लोकों पर आक्रमण किया था, उन्होंने भी पीछे हटना शुरू कर दिया। उजाड़ पर्वत श्रृंखला में लौटने की तैयारी करते हुए अपनी खेती पर पूरी तरह से ध्यान केंद्रित करने का निर्णय लिया। दानव भगवान पर्वत के प्रकट होने के बाद उजाड़ पर्वत श्रृंखला बदल गई थी। उन्होंने शुरू में सोचा था कि वे दुनिया पर शासन कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने एज्योर मिस्टिक इमॉर्टल रियलम्स के नियमों को बदलने की उम्मीद नहीं की थी और इतने सारे साम्राज्य दिखाई दिए। अब वे दूसरों के शिकार बन गए थे। फोरोक रेस, सन गोल्ड दानव बीस्ट रेस और कई अन्य बड़े राक्षसों का पूरी तरह से सफाया कर दिया गया। एवरग्रीन की शाही राजधानी से कई लोगों के चले जाने के बाद भी कुछ विशेषज्ञ बाकी थे। द डार्क नॉर्थ इमोर्टल सम्राट और बेमिंग नोंग्यू हंड्रेड रिफाइनमेंट्स सेक्ट के संप्रदाय के नेता और लियूफेंग जेडस्टिज इमोर्टल पैलेस की महल मालकिन, शूटिंग सन अमर साम्राज्य के शासक और साथ ही उनके राजकुमारों और राजकुमारियों। वे सभी आदित्य के सामने खड़े थे, फिर भी वे नहीं जानते थे कि उन्हें कैसे संबोधित किया जाए। अभी आदित्य की ताकत और खेती के आधार को देखते हुए उन्हें वरिष्ठ के रूप में संदर्भित करना बहुत अधिक नहीं था। लेकिन आखिरकार यह अभी भी अजीब लगेगा क्योंकि आदित्य अभी बहुत छोटा था। हर कोई तुम लोग मुझे बस आदित्य कह सकते हो। आदित्य को वास्तव में ऐसी बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। यह उचित नहीं होगा, शूटिंग सन अमर साम्राज्य के शासक ने बात की। कोई बात नहीं, अब आप पहले से ही अमर लोकों में यहाँ की प्रमुख शक्तियों में से आधी पर नियंत्रण रखने के बारे में विचार कर सकते हैं। यदि आपके पास शीर्षक है तो यह बेहतर होगा। शैतान काश्तकार आपको असंख्य शैतान शासक कह सकते हैं, लेकिन हम में से बाकी लोगों के बारे में क्या? इन शब्दों का उद्देश्य उनकी सद्भावना व्यक्त करना था। आखिरकार आदित्य को सीधे उनके नाम से संबोधित करना वास्तव में उचित नहीं था। साधारण सम्राट उपाधियाँ आपके वर्तमान स्थान की गरिमा को व्यक्त करने के लिए अपर्याप्त हैं। आदित्य, चूँकि आपके नाम में तियान स्वर्ग शब्द है तो हम आपको स्वर्ग साम्राज्य क्यों नहीं कहते? जेडस्टेज इमोर्टल पैलेस की महल मालकिन ने धीरे से मधुर आवाज़ में बात की। जैसे जैसे उसकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ती गई, कई लोगों की आँखों में मंजूरी आ गई। यह वास्तव में एक अच्छा शीर्षक था। अभी आदित्य का साधना आधार पहले से ही सम्राट क्षेत्र को पार कर चुका है, उनके शीर्षक में सम्राट शब्द के साथ उनका उल्लेख करना उचित नहीं था। साथ ही, यह स्वर्ग एम्पायर नाम न केवल उनके साधना क्षेत्र को व्यक्त कर सकता था, यह सम्मान का एक अभिवादन भी था। हेवन एम्पायरियन जो स्वर्ग पर राज कर रहा है, दुनिया को नियंत्रित करने की मांग कर रहा है।
शुभ नाम शूटिंग सन अमर साम्राज्य के शासक ने सिर हिलाया। वास्तव में बुरा नहीं है। चलो इसके साथ चलते हैं। चूँकि हम एज्योर मिस्टिक इमॉर्टल रिलम्स को एकजुट करना चाहते हैं, इसलिए स्वाभाविक रूप से आपके पास एक शीर्षक होना चाहिए। डार्क नॉर्थ अमर सम्राट भी सहमत हुए। आदित्य ने हल्के से सिर हिलाया, इन लोगों की बातें गलत नहीं थीं। उसे एक शीर्षक की आवश्यकता थी क्योंकि वह अजुरे रहस्यवादी अमर लोगों को एकजुट करना चाहता था। स्वर्ग साम्राज्य शीर्षक काफ़ी उपयुक्त था। हम स्वर्ग साम्राज्य के प्रति अपना सम्मान व्यक्त करते हैं, सौ शुद्धिकरण संप्रदाय के नेता ने सिर झुकाया और पुकारा। हम स्वर्ग साम्राज्य के प्रति अपना सम्मान व्यक्त करते हैं, अन्य विशेषज्ञों ने उनके नेतृत्व का अनुसरण किया और अपना सम्मान व्यक्त किया। सदर्न फीनिक्स मैट्रियार्क और अन्य मुस्कुराए और झुककर अभिवादन करते हुए उड़ गए, हम स्वर्ग साम्राज्य के प्रति अपना सम्मान व्यक्त करते हैं। हर कोई इतना विनम्र होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आदित्य ने अपना हाथ बढ़ाया और जारी रखा, चूँकि हर कोई मेरे साथ आगे बढ़ने और पीछे हटने को तैयार है, इसलिए मैं अपने मुख्यालय के रूप में सदाबहार अमर साम्राज्य का उपयोग करने के लिए तैयार हूँ। मैं चाहता हूँ कि टेलीपोर्टेशन सरणियों का निर्माण आपके प्रत्येक आधार के लिए किया जाए ताकि हम एज्योर मिस्टिक की स्थिति में किसी भी अप्रत्याशित परिवर्तन से निपटने के लिए बेहतर संवाद कर सकें और एक दूसरे को सुदृढ़ कर सकें। सही सभी ने सिर हिलाया। हालाँकि मेरा एक सुझाव है। मुझे उम्मीद है कि विभिन्न शक्तियाँ सदाबहार अमर साम्राज्य की शाही राजधानी में स्थानांतरित हो सकती हैं, जिससे एक निकट से जुड़ा नेटवर्क बन सकता है। आदित्य के बोलते ही यहाँ के विभिन्न विशेषज्ञों के भाव बदल गए। आदित्य जानते थे कि वे किस बारे में सोच रहे थे, उन्होंने समझाना जारी रखा, ऐसा करके यह सदाबहार अमर साम्राज्य के लिए वर्चस्व का दावा करने और आप सभी के अधीन बलों का नियंत्रण हासिल करने के लिए नहीं है। अब यह देखते हुए कि अमर क्षेत्र कितने अराजक हैं, चूँकि आप सभी ने मुझ पर भरोसा रखा है, मैं स्वाभाविक रूप से ज़िम्मेदारी लूँगा और आप सभी की रक्षा करूँगा। सच में मुझे लगता है कि अगर हम टेलीपोर्टेशन एरे का निर्माण करते हैं तो भी चीज़ें उतनी उपयोगी नहीं होंगी, क्योंकि साम्राज्य उन्हें तुरंत नष्ट कर सकते हैं। आपके पास उन्हें सक्रिय करने के लिए पर्याप्त समय नहीं होगा। अगर वास्तव में कुछ होता है तो दूसरों के लिए समय पर सुदृढ़ीकरण भेजना कठिन होगा। सदाबहार अमर साम्राज्य द्वारा नियंत्रित क्षेत्र विशाल हैं। हम यहाँ शाही महल जैसी कई इमारतों का निर्माण कर सकते हैं और उनका नियंत्रण आप सभी के बीच फैल जाएगा। मैं अप्रत्याशित परिस्थितियों से बेहतर ढंग से निपटने के लिए उन्हें विभिन्न दिशाओं में तैनात करने की योजना बना रहा था। अभी सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों और अजुरे रहस्यवादी अमर लोकों को जोड़ने वाली स्थानिक सुरंग पहले से ही खोली गई है और ऊपरी दुनिया के कई साम्राज्य उतरेंगे। इसलिए मुझे यकीन नहीं है कि एकीकरण का यह मामला कब समाप्त होगा। लेकिन इसमें कोई संदेह नहीं है कि एक बार एकीकरण समाप्त हो जाने के बाद मैं सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों में भी लौट जाऊँगा। उस समय आप सभी मेरे साथ जा सकते हैं, यदि आप चाहें या यदि आप चाहें तो पीछे रहना चुन सकते हैं। मैं आप में से किसी को भी मेरा अनुसरण करने के लिए बाध्य नहीं करूँगा। उस समय यदि आप सभी अपने मूल स्थानों पर वापस जाना चाहते हैं तो आप ऐसा भी कर सकते हैं।
आदित्य धीरे से बोला, सबने सिर हिलाया। आदित्य की बातें तार्किक थीं और यह साबित हुआ कि उनका कोई स्वार्थ नहीं था। आदित्य के यहाँ से चले जाने के बाद एकीकृत एज्योर रहस्यवादी अमर लोक अटूट लोहे के टुकड़े की तरह नहीं होगा। व्यवस्था बनाए रखने के लिए यहाँ साम्राज्य के बिना बने गठबंधन जल्द या बाद में बिखर जाएँगे। साथ ही उनमें से कई लोगों के लिए सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों में बहुत आकर्षण था। उनमें से कई कई वर्षों से अमर सम्राट साम्राज्य के चरम चरण में फंसे हुए हैं और उनके पास से निकलने का कोई रास्ता नहीं है। लेकिन ऐसा यहाँ के पर्यावरण द्वारा उन पर लगाई गई सीमाओं के कारण भी था। हर कोई अपनी पसंद बनाने के लिए स्वतंत्र महसूस करें। मैं आप लोगों को बाध्य नहीं करूँगा और चूँकि मैंने पहले ही आप सभी को अपनी सुरक्षा का वादा किया है, मैं स्वाभाविक रूप से अपना सर्वश्रेष्ठ करूँगा। परंतु यदि कोई मेरी आज्ञा का पालन न करे तो मुझे दोष न देना। आदित्य बोला, हम सभी स्वर्ग साम्राज्य के इरादे को समझते हैं। चूँकि यह मामला है, मेरा डार्क नॉर्थ अमर साम्राज्य स्थानांतरित होने को तैयार है। डार्क नॉर्थ अमर सम्राट ने बात की। यह देखते हुए कि अमर लोग कितने विशाल हैं, सभी को पूरी तरह से नियंत्रित करना असंभव था। क्या लिफायर वर्ल्ड पैलेस सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के आजीवन दायरे में शक्तिशाली था? बेशक यह था, लेकिन यह सुनिश्चित करना भी असंभव था कि हर कोई स्वेच्छा से आदेशों का पालन करे। लेकिन स्वाभाविक रूप से, जब तक कोई ऊपरी स्तर की ताकत को नियंत्रित करता है, यह बाकी सब चीजों पर नियंत्रण पाने के बराबर था। उस मामले में हमारा सौ शुद्धिकरण अमर संप्रदाय भी स्थानांतरित होने के लिए तैयार है। सौ शुद्धिकरण अमर संप्रदाय में सभी ने व्यक्त किया। आदित्य मुस्कुराया और सिर हिलाया। सदाबहार अमर सम्राट और नानफेंग याओयू और बाकी लोग हंस पड़े। वे जानते थे कि सदाबहार अमर साम्राज्य में अभी अभी एक सर्वोच्च शक्ति का जन्म हुआ है। आप सभी छोड़ सकते हैं और जो भी आवश्यक हो कर सकते हैं, आदित्य ने हाथ हिलाया। वह हवा के रास्ते नीचे उतरा। सदाबहार अमर साम्राज्य में सभी प्रमुख शक्तियों के जमावड़े से मची उथल पुथल का पर्दा आखिरकार बंद हो गया। लेकिन पूरे अमर क्षेत्र कांप रहे थे क्योंकि अनगिनत लोगों ने इस मामले के बारे में चर्चा की थी। परम प्रतिभाशाली आदित्य लौट आए और सभी अमर सम्राटों के ऊपर खड़े होकर एक प्राचीन सम्राट बन गए। असंख्य डेविल सॉवरिन और हेवन एम्पायरियन की उपाधियाँ पूरी दुनिया में फैली हुई हैं। जिन लोगों ने व्यक्तिगत रूप से लड़ाई देखी थी, वे मूल्यवान अतिथि बन गए, चाहे वे कहीं भी गए हों और स्वाभाविक रूप से उन्होंने जो कुछ देखा उसकी कहानी का प्रसार किया। जो लोग इस भव्य आयोजन के गवाह नहीं थे, वे भी शेखी बघारने लगे, सुनी सुनाई कहानियों को अलंकृत करते हुए ऐसे बोल रहे थे जैसे वे वास्तव में वहाँ थे। सदाबहार अमर साम्राज्य की शाही राजधानी में अनगिनत विशेषज्ञ एकत्र हुए और जाने से इनकार कर दिया। उन्होंने सुना कि स्वर्ग का साम्राज्य दुनिया को एकजुट करना चाहता है और सदाबहार अमर साम्राज्य की शाही राजधानी को एक सुपर एलायंस के मुख्यालय में बदलना चाहता है, जो एक सर्वोच्च मेगा शहर बन गया है।
स्वाभाविक रूप से वे ऐसे अवसर को गंवाना नहीं चाहते थे। अब यहाँ की एक एक इंच जमीन को अनगिनत लोगों ने खरीदना चाहा था। शाही राजधानी का विस्तार हुआ। सदाबहार अमर साम्राज्य, दक्षिणी फीनिक्स कबीले और अन्य शक्तियों ने शाही राजधानी के विभिन्न दिशाओं में स्थित अमर महलों और प्राचीन हॉल बनाने के लिए कारीगरों और बिल्डरों को काम पर रखा था। सदर्न फीनिक्स कबीले, dark north immortal empire, hundred refinements sect, जेडस्टेज immortal palace और अन्य शक्तियों ने विस्तार के प्रयासों में सहायता करना शुरू कर दिया, जिससे बहुत सारी नई इमारतें बन गईं। कुछ समय के लिए सदाबहार अमर साम्राज्य की शाही राजधानी का वातावरण अत्यंत जीवंत हो गया। पूर्वी क्षेत्रों के कई शहरों में से एक में सराय लोगों से भरी हुई थी और हर कोई सदाबहार अमर साम्राज्य में हाल की घटनाओं के बारे में चर्चा कर रहा था। इस समय धूल से ढकी दो आकृतियां एक निश्चित सराय में चली गईं और बैठकर कुछ शराब और व्यंजन मंगवाने लगीं। ये दोनों एक पुरुष और एक महिला थे, लेकिन वे बिल्कुल भी मेल नहीं खाते थे। पुरुष बल्कि गोलमटोल था और उसके पास एक अमरनीम की खेती का आधार था, जबकि महिला मासूमियत की हवा के साथ बेहद खूबसूरत थी। इन दिनों के दौरान आप पर यह कठिन रहा है। मैंने मोटा तुम्हें निराश किया है, मुझे तुम्हें अपने साथ पीड़ित नहीं होने देना चाहिए था। अपने सामने खूबसूरत महिला को घूरते हुए फैटी ने आह भरी। उस औरत ने उस पर आंखें मूंद लीं, मैं इतने सालों से तुम्हारा पीछा कर रही हूं, तुम ऐसी बकवास के बारे में क्यों बोल रहे हो? अतीत की तुलना में अब हम पहले से ही अमर लोकों में अपनी पकड़ बना सकते हैं। चीजें पहले से ही बहुत अच्छी हैं। हम छोटी पत्नी यहां आओ, अधिक ठीक खाने की कोशिश करें। भविष्य में इस वसायुक्त के धनी हो जाने के बाद मैं तुम्हारे खाने के लिए उजाड़ क्षेत्र से कुछ पौष्टिक बड़े राक्षसों को भूनूंगा। मोटा हंसा। हाँ हाँ फैटी, तुम्हारे शब्द बहुत बड़े हैं। क्या आपको लगता है कि आप स्वर्ग के साम्राज्यवादी हैं? बगल में कोई हंसा। हाँ, स्वर्ग साम्राज्य कितना शानदार है। उसने खाने के लिए फोरोक रेस और sun gold demon beast race के दानव राजाओं को भी भूना। उसके बाद उसने अपने शैतानी जानवर साथी को निगलने के लिए कई अन्य बड़े राक्षसों को पकड़ लिया। वह वास्तव में एक बेजोड़ चरित्र है। स्वर्ग साम्राज्य फिर से फैटी की आंखें चमक उठीं। इस बार उन्होंने जोखिम उठाया और यहां लौट आए और कई लोगों को इस तथाकथित स्वर्ग साम्राज्य के बारे में बात करते हुए पाया। इसकी ध्वनियों से स्वर्ग साम्राज्य को एक अविश्वसनीय अस्तित्व अमर लोकों में एक सर्वोच्च चरित्र होना चाहिए। हाँ, यह अफवाह है कि वह एक कण दुनिया से आया था। उस समय अतीत में पूर्वी ऋषि अमर सम्राट ने उन्हें एक शिष्य के रूप में स्वीकार करने से इनकार कर दिया था और उन्होंने इसके बजाय खेती करने के लिए हजार परिवर्तन अमर संप्रदाय में प्रवेश किया था। किसने सोचा होगा कि आज उसके पास ऐसी उपलब्धियां होंगी? पूर्वी ऋषि वास्तव में अंधे रहे होंगे। आप सबने क्या कहा? मोटा अपनी कुर्सी से उछल पड़ा। सभी को अपनी ओर घूरते देख उसने मुंह में लार निगल ली और पूछा, स्वर्ग का साम्राज्य कौन है?
हेवन एम्पायरियन स्वाभाविक रूप से हेवन एम्पायरियन है। उसकी स्वाभाविक रूप से अभी भी एक और पहचान है। वह सभी शैतानों का स्वामी है, असंख्य शैतान शैतान है, और अब हमारी दुनिया में नंबर एक विशेषज्ञ है। वह व्यक्ति बोला, मैं उसका नाम पूछ रहा हूँ, मोटा दहाड़ा। ओह, स्वर्गीय साम्राज्य, आदित्य, एक पल के लिए विचार करने के बाद उस व्यक्ति ने उत्तर दिया। जब उसने नाम कहा तो उसके चेहरे पर श्रद्धा के भाव प्रकट हुए। आसपास के सभी लोगों के चेहरों पर भी सम्मान के भाव थे। फैटी ने अपनी आँखें सिकोड़ लीं और कुछ सेकंड के लिए हक्का बक्का रह गया। उसके बाद वह उत्साह से हवा में उछला, इस मोटे का इंतजार कर रहा अद्भुत जीवन आखिरकार आने वाला है। आदित्य को स्वाभाविक रूप से यह नहीं पता था कि पूर्वांचल के किसी नगर में कोई मोटा उसका नाम सुनकर खुशी खुशी उछलकूद कर रहा है। वह यह भी नहीं जानता था कि उसके बारे में जानने वालों के दिल बड़े सदमे से कांप रहे थे। ये लोग जो उनसे परिचित थे, वे या तो दोस्त थे या भाई थे जिन्होंने जीवन और मृत्यु के अनुभवों को साझा किया था, या सुंदर युवतियाँ जो गुप्त रूप से उनकी प्रशंसा करती थीं। कुछ ऐसे भी थे जो उनके साथ द्वेष रखते थे। वे सभी निरंतर आदित्य का नाम सुनते रहे। स्वर्ग साम्राज्य का नाम अमर लोकों में परिचालित हुआ। जैसा कि सदर्न फीनिक्स मातृ प्रधान नानफेंग याओयू ने कहा है, दुनिया में कोई भी उनके बारे में नहीं जानता था। सदाबहार अमर साम्राज्य की शाही राजधानी और अधिक राजसी हो गई। अनगिनत विशेषज्ञ बेहद व्यस्त थे, लेकिन आदित्य बहुत बेफिक्र महसूस कर रहे थे। अभी Mo Qingcheng, Kinger, little rascal, purgatory और अन्य लोग उसके चारों ओर थे और वह अपने दिल की कुछ चिंताओं को शांत कर सकता था। स्वाभाविक रूप से वह जून मेंगचेन और बाई वुया के बारे में नहीं भूले। उधर आदित्य भी अमर लोगों की सामान्य स्थिति को लेकर चिंतित थे। उनके स्काउट्स के अनुसार उन्होंने सीखा कि सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के कई और विशेषज्ञ विभिन्न स्थानों में दिखाई दिए। वे सभी कुछ खोज रहे थे और लो प्रोफाइल रखते थे। इसके अलावा ऐसे लोग भी थे जिन्होंने एम्पायरों को क्षितिज के माध्यम से उड़ते हुए देखा, जो अजुरे रहस्यवादी अमर लोकों से परे अज्ञात भूमि की यात्रा कर रहे थे। हालाँकि आदित्य को पता नहीं था कि सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के ये विशेषज्ञ क्या खोज रहे हैं। वह जानता था कि स्पष्ट रूप से एज्योर मिस्टिक के भीतर कुछ रहस्य छिपे होने चाहिए। उस समय अनगिनत साल पहले स्वर्गीय तावीज क्षेत्र और जियांग कबीले ने पहले से ही एज्योर रहस्यवादी अमर क्षेत्र में विकसित करने के लिए एक शाखा भेजी थी। उनका मुख्य उद्देश्य इस अज्ञात वस्तु की खोज करना भी होना चाहिए। और अब चूँकि प्रतिबंध में ढील दी गई थी, परम प्राचीन अमर लोगों के कई विशेषज्ञ व्यक्तिगत रूप से खुद को खोजने के लिए निचली दुनिया में उतर आए। पलक झपकते ही कई महीने बीत गए। एज्योर मिस्टिक इमोर्टल रियल्म्स पर अभी भी संयुक्त रूप से त्रिपक्षीय शक्तियों का शासन था, लेकिन तीनों सर्वोच्च शक्तियों में से किसी ने भी एक दूसरे पर आक्रमण करने के लिए कोई कदम नहीं उठाया। सबसे अधिक संभावना है उन सभी ने अपने दिलों में कुछ आपसी घबराहट महसूस की। इन दिनों के दौरान अपने परिवार और दोस्तों के साथ जाने के अलावा वह कभी-कभी सदाबहार अमर सम्राट, सदर्न फीनिक्स मेट्रियार्क और अन्य लोगों को उनकी खेती के बारे में मार्गदर्शन भी करते थे। अभी सामर्थ्य और अंतर्दृष्टि पहले से ही अत्यधिक उच्च स्तर पर हैं।
इतना ही नहीं, यहाँ के सभी लोगों के साधना प्रयासों में सहायता करने के लिए वह ऊपरी दुनिया से कई खजानों को भी लाया। उन्होंने आशा व्यक्त की कि उनके गठबंधन में और अधिक साम्राज्य दिखाई देंगे। बहुत से लोग अमर सम्राट साम्राज्य के चरम चरण में बहुत अधिक वर्षों से अटके हुए थे। वे एम्पायरियन क्षेत्र तक पहुँचने से केवल एक कदम दूर थे और दोनों लोगों के बीच का अंतर केवल अंतर्दृष्टि की एक चिंगारी थी। हालाँकि आदित्य अपने अधीन किसी को भी साम्राज्य के स्तर तक पहुँचाने में विफल रहा, लेकिन एक साम्राज्य था जो सदाबहार अमर साम्राज्य के शाही महल में उसकी तलाश में आया था। सामने आए शख्स को आदित्य ने देखा तो वह फौरन दंग रह गया। यह विशेष रूप से तब था जब उसने व्यक्ति के साधना आधार के उतार चढ़ाव को महसूस किया। उनके दिल में एक बड़ा सदमा सा मच गया। यह तब एज्योर रहस्यवादी अमर लोगों का वास्तविक व्यक्ति होना चाहिए जो एक प्राचीन सम्राट बन गया। आदित्य को उसके होने की उम्मीद नहीं थी। ऐसा लगता है कि उनकी साधना गति स्वयं आदित्य से कमतर नहीं थी, जिन्हें सौभाग्यशाली घटनाओं की एक श्रृंखला से सहायता मिली थी। आपने सन गोल्ड दानव बीस्ट रेस का सत्यानाश कर दिया, वह व्यक्ति जो अभी अभी आया था, वह भी सफ़ेद रंग में था। उनके पास एक दुबली पतली आकृति थी और एक उत्कृष्ट आभा थी। ऐसा लगता है कि मैंने बहुत तेज़ी से काम किया है और बदला लेने के लिए आपकी खोज को प्रभावित किया है। आदित्य ने क्षमाप्रार्थी होकर उत्तर दिया। तो यह पता चला कि जो व्यक्ति यहाँ आया था वह कोई और नहीं बल्कि हुआ ताइक्सू था। आदित्य को पता था कि उस समय प्राचीन सम्राटों के शहर में असंख्य अवतार अमर राजा सन गोल्ड दानव बीस्ट रेस के राक्षसों के हाथों मारे गए थे। हुआ ताइक्सू स्वाभाविक रूप से बदला लेना चाहती थी। दूसरे शब्दों में, भले ही आदित्य ने अभिनय नहीं किया होता, sun gold demon beast race भी इतिहास बन जाती। अंत अभी भी वही है, हुआ ताइक्सू की शांत आवाज़ में कोई उतार चढ़ाव नहीं था। वह हाल ही में टूट गया और अपनी नींद को स्थिर करने के बाद ही बाहर आया। बाहर आने के बाद उन्हें पता चला कि आदित्य का नाम स्वर्ग साम्राज्य के रूप में रखा गया था और उन्होंने पहले ही सन गोल्ड दानव बीस्ट रेस का सफाया कर दिया था। सर्वोच्च प्राचीन अमर लोगों से स्थानिक सुरंग दिखाई दी है, यह वापस जाने का समय है। जो भी हो, मैंने सुना है कि स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र ने जून मेंगचेन पर कब्जा कर लिया है। आप वहाँ कब जा रहे हैं? मैं तुम्हारे साथ वहाँ जा सकता हूँ। हुआ ताइक्सू की आवाज़ में बहुत अधिक भावना नहीं थी, लेकिन वह वास्तव में आदित्य के साथ कंधे से कंधा मिलाकर लड़ने को तैयार था। उस समय प्राचीन सम्राटों के शहर में आदित्य, उन्हें जून मेंगचेन, नानफेंग युंगसी और अन्य लोगों ने भी एक बार पहले एक साथ लड़ाई की थी और कई चीज़ों का अनुभव किया था। सही समय ठीक होते ही मैं वहाँ जाऊँगा। आप अभी शाही महल में आराम और खेती क्यों नहीं करते? आदित्य बोला। वह ठीक है। आपके पास मैसेजिंग क्रिस्टल होना चाहिए, है ना? मुझे उनमें से एक दे दो, जब तुम्हारे लिए कार्य करने का समय आएगा तो बस मुझे सूचित करो और मैं उसके अनुसार आऊँगा। हुआ ताइक्सू के शब्दों से आदित्य की आँखों में तेज चमक आ गई। हुआ ताइक्सू सर्वोच्च प्राचीन अमर लोगों से बहुत परिचित लग रहा था। हालाँकि उन्होंने और कुछ नहीं पूछा, उन्होंने सीधे एक मैसेजिंग क्रिस्टल निकाला और उसमें अपनी अमर भावना अंकित की और इसे हुआ ताइक्सू को दे दिया। हुआ ताइक्सू के भी अपने क्रिस्टल में अपनी अमर भावना छोड़ने के बाद वह सीधे चला गया, जैसे कि वह कभी प्रकट ही नहीं हुआ हो। आदित्य ने अपने गायब सिलहूट पर नज़र डाली और उसकी आँखों में चिंतन का एक रूप चमक उठा। इस वक्त आदित्य के आसपास कई आकृतियाँ नज़र आईं।
नन्हे बदमाश और नानफेंग युंगसी आए और उनकी आँखें भी तेज रोशनी से चमक रही थीं। आखिरकार जब वे प्राचीन सम्राटों के शहर में थे, तब वे एक बार हुआ ताइशु के साथ मिलकर लड़े थे। और हुआ ताइशु ने पहले आदित्य के साथ जो बातचीत की थी, उससे उन्हें लगा कि हुआ ताइशु पहले ही आदित्य के स्तर पर पहुँच चुकी है। वह सम्राट दायरे से टूट गया है, आदित्य धीरे से बोला। नानफेंग युंगसी की खूबसूरत आँखें तेज़ी से चमक उठीं, लिटिल रास्कल के चेहरे पर सदमे के भाव थे। उसके बाद लिटिल रास्कल ने निराशा से आह भरी, है, ऐसा लगता है कि यह प्रतिभा बहुत अधिक ढीली हो गई है। आदित्य की आँखें चमक उठीं, उन्हें लगा कि हुआ ताइक्सू पहले से कुछ अलग है। समय बीतता रहा, सत्ता के त्रिपक्षीय संतुलन के बनने के बाद चीज़ें सतह पर शांत हो गईं। सदाबहार अमर साम्राज्य की शाही राजधानी में अब कई राजसी शाही महल थे। यह अफवाह थी कि निर्माण के समय कई ग्रैंडमास्टर इमारतों पर भी शक्तिशाली संरचनाएँ बना रहे थे। बात बस इतनी थी कि कोई नहीं जानता था कि ये अफवाहें सच थीं या झूठी। आज स्वर्गीय तावीज क्षेत्र की ओर जाने वाली स्थानिक सुरंग को बाहर से बलपूर्वक खोला गया था। सफ़ेद कपड़े पहने हुए दो खूबसूरत आंकड़े एक साथ स्वर्गीय ताबीज के दायरे में कदम रखते हैं। इन दोनों ने पीढ़ियों के माध्यम से भव्यता का परिचय दिया और पारलौकिक आभा थी। वे कोई और नहीं बल्कि आदित्य और हुआ ताइक्सु थे। वे हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय की ओर नहीं गए, बल्कि इसके बजाय सीधे निचली दुनिया में स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र में घुस गए। स्पेशियल गेट चमक उठा, आदित्य और हुआ ताइक्सु ने सीधे उसमें कदम रखा। उनकी अमर इंद्रियाँ बह गईं और उन्होंने कई विशेषज्ञों की खोज की, लेकिन उन्हें कार्रवाई करने की कोई जल्दी नहीं थी। आखिरकार यहाँ बहुत से लोग अमर सम्राट के दायरे और नीचे के पात्र थे और जब इन लोगों ने आदित्य और हुआ ताइक्सु की खोज की तो उन सभी के चेहरे हैरान थे। आखिरकार अतीत में कोई भी संभवतः स्वर्गीय तावीज क्षेत्र पर आक्रमण नहीं कर सकता था क्योंकि उनके पास प्रवेश करने का कोई रास्ता नहीं था। हालाँकि आदित्य कर सकता था। आक्रमण आदित्य आक्रमण कर रहा है। बहुत तेज़ी से स्वर्गीय तावीज क्षेत्र के विशेषज्ञों ने इस समाचार को प्रसारित किया। हालाँकि चूँकि आदित्य ने खुद को खुले तौर पर दिखाया है, इसलिए वह स्वाभाविक रूप से खबरों के लीक होने से परेशान नहीं हो सकते। तेज आवाज़ें सुनाई दी, पेड़ की लताएँ बिजली की गति से उड़ गईं, सीधे एक अमर सम्राट की ओर दौड़ पड़ी। उस अमर सम्राट के हाव भाव में भारी बदलाव आया क्योंकि उसने उन्मादी ढंग से भागने की कोशिश की, लेकिन वह समय पर कैसे पहुँच सका। मोटी लता ने सीधे उसे बाँध लिया। उसके बाद आदित्य अपने बंदी को साथ ले आया क्योंकि उसने स्वर्गीय तावीज दायरे की गहराई में अपना रास्ता बनाया। मैं अपनी यात्रा पर उन्होंने और अधिक अमर सम्राटों की खोज की। पेड़ की लताएँ कई गुना बढ़ गईं और आदित्य के पीछे एक प्राचीन वृक्ष के रूप में सभी दिशाओं में फूट पड़ी। कुछ ही समय बाद दस से अधिक अमर सम्राट उसके द्वारा पकड़े गए। वे सभी पागलों की तरह संघर्ष कर रहे थे, लेकिन वे इतने मज़बूत कैसे हो सकते थे कि मुक्त हो सकें।
बूम, एक स्वर्ग हिल सकता है, तुरंत आदित्य और हुआ ताइक्सू को घेर लेगा। दुनिया के बर्फ में बदलते ही पूरे आसमान का रंग बदल गया। हर तरफ पाला उतर आया। उन अमर सम्राटों ने खुद को जमी हुई महसूस किया। बेले भी जीवन शक्ति के सभी संकेत खो रही थीं। आदित्य और हुआ ताइक्सू भी जम गए थे। अपार शक्ति का उत्सर्जन करते हुए एक आकृति चली गई। चटकने की आवाजें सुनाई दी। हुआ ताइक्सू और आदित्य जमे हुए होने से मुक्त हो गए। आदित्य, तुम वास्तव में इतनी बेशर्मी से काम करने की हिम्मत करते हो? स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र से एक साम्राज्य दहाड़ता है। यह एक साम्राज्य था जो निचली दुनिया में स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र की रखवाली कर रहा था। वह बेहद शक्तिशाली था। उन दोनों ने उसे अनसुना कर दिया। अगले ही पल हुआ ताइक्सू की आंखें भंवर में बदल गईं। अब पुतलियां नहीं थीं, लेकिन भंवर एक अलग जगह, एक अलग दुनिया की तरह लग रहे थे। एक मजबूत चूषण बल ने सीधे स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र के साम्राज्य को उसमें समाहित कर लिया। अगले ही पल उस साम्राज्य को लगा कि उसकी इच्छा हावी हो रही है और उसका शरीर उसके नियंत्रण से बाहर हो गया है। वह वास्तव में अनगिनत संसार के चक्र से गुजर रहा था क्योंकि उसके दिमाग में कई दृश्य कौंध रहे थे और इसी क्षण उसके हृदय में खतरे की भयावह भावना उत्पन्न हुई। वह साम्राज्य गुस्से में चिल्लाया, लेकिन उसकी चेतना अंतहीन संसार की दुनिया के अंदर फंसी रही, खुद को निकालने में असमर्थ रही। विनाशकारी शक्तियां उसके शरीर के चारों ओर चटकने लगीं, लेकिन उसके पास अपने भय को नियंत्रित करने का कोई उपाय नहीं था। वह कांपने लगा और अगले ही पल उसे दर्द का झटका महसूस हुआ। यह पीड़ा कुछ ही समय तक रही क्योंकि विनाशकारी आक्रमणों के कारण उनका शरीर कुछ ही क्षणों में पूरी तरह से छिन्न-भिन्न हो गया था। चूंकि वह पहले ही मर चुका था, उसकी चेतना स्वाभाविक रूप से भी बुझ गई थी। एक सेकंड के अंतराल के भीतर एक साम्राज्य को इंस्टा मारा गया था। जो बादशाह पकड़े गए, सबके चेहरे पर मायूसी थी। उनके दिल मृत राख की तरह महसूस हुए। उनके स्वर्गीय तावीज दायरे की रखवाली करने वाला यह शक्तिशाली साम्राज्य दो आक्रमणकारियों द्वारा एक ही हमले में मारा गया था। फिर इन दोनों को कौन रोक सकता था? साम्राज्य स्तर के उस विशेषज्ञ के पास भी मदद के लिए दूसरों को सूचित करने का कोई अवसर नहीं था। संयुक्त हमले के बाद एक पल में गायब हो गया। किसी को यह जानना होगा कि यहाँ की रखवाली करने वाला साम्राज्य तथाकथित प्राचीन सम्राट के दायरे में था, लेकिन वह इतनी आसानी से इंस्टा मारे गए। आदित्य और हुआ ताइक्सू ने जारी रखा, विनाश के भयानक स्तरों से बिल्कुल भी परेशान नहीं हुए जब उन दोनों ने सेना में शामिल हो गए। सच में ऐसा प्रभाव होना भी सामान्य माना जाता था। हुआ ताइक्सू संसार और पुनर्जन्म की ऊर्जा में कुशल थी। जब उन्होंने अपने कानूनों के मूल स्रोत को समझ लिया तो उनकी आंखें स्रोत के स्रोत के लिए ज्वलन बिंदु बन गईं। एक टकटकी के साथ उसकी आंख की तकनीक स्वचालित रूप से सक्रिय हो जाएगी, जिससे उसका लक्ष्य अंतहीन संसार में फंस जाएगा। उसके लक्ष्य के लिए इतनी आसानी से संघर्ष से मुक्त होने का कोई रास्ता नहीं था। जब लक्ष्य फंस गया तो आदित्य ने अपनी तेज गति का इस्तेमाल करते हुए अपने शक्तिशाली हमलों को अंजाम दिया। वह एक रक्षाहीन लक्ष्य को मारने में कैसे विफल हो सकता है? यह बिल्कुल सही साझेदारी थी। जुन मिंगचेन और बाई वुया कहाँ है? अगर तुम लोग बोलने से मना करते हो तो बस मर जाओ, आदित्य बोला। उसने जिन अमर सम्राटों को बंदी बनाया उनमें से कई ने अपने दिल को कांपते हुए महसूस किया। किसी ने तब उत्तर दिया, वे हजारों परिवर्तन अमर संप्रदाय में हैं।
आदित्य अपने बगल में हुआ ताइक्सू के साथ हवा में उड़ता रहा। उनके द्वारा बंदी बनाए गए अमर सम्राटों की संख्या अधिक से अधिक बढ़ती गई। जब तक आदित्य चाहते थे, तब तक उनका एक विचार ही इन अमर सम्राटों को राख में मिला देने का कारण बन सकता था। हालाँकि आदित्य ने उन्हें नहीं मारा। जब तक यह बिल्कुल ज़रूरी नहीं था, तब भी वह स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र में नरसंहार शुरू करने के लिए तैयार नहीं था। उनका मानना था कि ऊपरी दुनिया के कुछ फरमानों के कारण स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र बदल गया। और चाहे कुछ भी हो, यह स्थान अंततः उसका घर था। इस समय हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय के अंदर एक तैरते हुए महल में तीन शेष साम्राज्य एक साथ समूहबद्ध हो गए। उनके एक्सप्रेशन देखने में बेहद भद्दे थे। उन्हें अभी खबर मिली कि आदित्य ने यहाँ निचली दुनिया में स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र पर आक्रमण किया है। हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय में तीन साम्राज्यों के प्रभामंडल अत्यंत भयावह थे। आदित्य उसने वास्तव में स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र पर आक्रमण करने का साहस किया। जाना उन तीनों की आँखें हत्या के इरादे से उनके कानून की उत्पत्ति के रूप में उनके चारों ओर प्रकट हुई। उसके बाद उनमें से एक ने आकाशीय ताबीज क्षेत्र की ओर जाने वाले स्थानिक मार्ग को खोल दिया, लेकिन इससे पहले कि वे इसमें कदम रख पाते, उनके पास एक स्थानिक द्वार खुल गया, जैसे कि प्राचीन पेड़ की बेलें उनके सामने प्रकट हुई, जो दसियों अमर सम्राटों के चारों ओर लिपटी हुई थीं। लताओं के पीछे आदित्य और हुआ ताइक्सू बाहर निकल आए। असंख्य आकृतियाँ हवा में उड़ गईं। हज़ारों परिवर्तन अमर संप्रदाय के लोगों ने जब यह देखा तो उनके हृदय कांपने लगे। आदित्य ने वास्तव में यहाँ अपना रास्ता मार लिया। केवल वे ही नहीं, उनके बगल में दूसरा व्यक्ति हुआ ताइक्सू था, जो संसार महान सम्राट हुआ ताइक्सू की उपाधि के साथ सर्वोच्च प्रतिभाशाली व्यक्ति था। गद्दार, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? तीनों साम्राज्यों ने ठंडेपन से आदित्य को देखा, उनकी आवाज़ें ठंड जैसी थीं। मैं वास्तव में ऐसा नहीं करना चाहता था, लेकिन चूँकि आप लोग मुझे मजबूर करना चाहते हैं, मैं केवल कार्रवाई कर सकता हूँ, आदित्य शांति से बोला। हुआ ताइक्सू ने कोई जवाब नहीं दिया। उनकी टकटकी बेहद भयानक थी, उनके शिष्यों को संसार भमरों से बदल दिया गया था। एक पल में तीनों साम्राज्यों ने महसूस किया कि वे खुद को खींचे जा रहे हैं और उन भमरों में फंस गए हैं, जो खुद को निकालने में असमर्थ हैं। सावधान जैसे जैसे उनकी चेतनाएँ फंसती गईं, उनके भाव बदलते गए। उनके दिमाग में अतीत के चमकते दृश्य उनके नियंत्रण से बाहर थे, लेकिन उनकी प्रतिक्रिया बेहद तेज थी। साम्राज्यों में से एक असीम रौनिक प्रकाश से चमकने लगा। प्रकाश की एक सुनहरी स्क्रीन अचानक प्रकट हुई, दौड़ती हुई रोशनी के साथ प्रतिच्छेद करते हुए, उनके सामने कानून की उत्पत्ति की एक ढाल बनाते हुए, आदित्य की हथेली प्रकाश की सुनहरी स्क्रीन में फिसल गई, इसे चकनाचूर कर दिया, लेकिन इसने तीनों साम्राज्यों को स्वतंत्र रूप से संघर्ष करने के लिए पर्याप्त समय दिया। खुद को अलग करते हुए अलग अलग दिशाओं की ओर उड़ गए। केंद्र में एक को मार डालो, हुआ ताइक्सू ने चुपचाप अपनी आवाज़ आदित्य तक पहुंचाई। उसकी संसार की आँखें केंद्र में एम्पायरियन पर टिकी हुई हैं। यह साम्राज्यवादी था जिसने कानून की मूल ढाल प्रकट की थी। उस व्यक्ति से असीम प्रकाश निकला, लेकिन उसने पाया कि हुआ ताइक्सू की आँखों ने उसे अंतहीन संसार की दुनिया में खींच लिया था। टकराना हुआ ताइक्सू ने अपने भाले से वार किया। कानून मूल ढाल के बारे में घूम गया और खटखटाया गया और आदित्य ने सीधे अवसर को जब्त कर लिया और इस आदमी के सामने उपस्थित हुए। आदित्य और हुआ ताइक्सू का टीम वर्क एकदम सही था, इतनी जल्दी कि बाकी लोग प्रतिक्रिया नहीं कर सके।
पक्ष में दो अन्य साम्राज्य भी असाधारण पात्र थे। उनमें से एक हवा में उछल गया और आदित्य ने तुरंत अपने ऊपर एक भारी दबाव महसूस किया, जिससे वह हिलने डुलने में असमर्थ हो गया। वह भयानक दबाव उस पर हावी होता रहा, जबकि दूसरे साम्राज्य ने एक लंबा भाला चलाया, जो बिजली और गड़गड़ाहट की शक्ति से चटक गया। गड़गड़ाहट के शोर से हवा भरते ही आसमान में तुरंत अंधेरा छा गया। उनके हाथों में भाला आदित्य की ओर निकला, पीछे पीछे बैंगनी प्रकाश का एक निशान छोड़ गया जो अत्यधिक संकुचित था। यदि यह भाला आदित्य को चुभता तो भीतर की प्रचंड ऊर्जा आदित्य के शरीर में विस्फोट कर देती। लड़ाई में शामिल सभी साम्राज्यवादी थे, कोई भी कमजोर नहीं था। दोनों के बीच सहयोग भी बेहद सही था। दूसरे की भरपाई के लिए जानबूझकर कुछ भी करने की जरूरत नहीं थी, सब कुछ पूरी तरह से एक साथ बह गया। हुआ ताइक्सू अभी भी केंद्र में एम्पायरियन के साथ उलझा हुआ था, यह सुनिश्चित करते हुए कि एम्पायरियन के पास अपनी आंख की तकनीक द्वारा बनाई गई संसार की दुनिया से बचने का कोई रास्ता नहीं था। गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव के कारण आदित्य हिलने डुलने में असमर्थ था और एक एम्पायरियन चालित भाला चौंकाने वाली ताकत के साथ उसके रास्ते में चला गया। इच्छाशक्ति के इरादे से उसकी दानव तलवार उसके सामने प्रकट हुई, एक लंबी और तेज चीख निकली, क्योंकि यह एक महान चट्टान में बदल गई। तलवार के नियमों की उत्पत्ति आदित्य द्वारा इसमें की गई थी। महान चट्टान ने अपने पंख फैलाए, आदित्य के सामने के क्षेत्र को अवरुद्ध कर दिया और जैसे ही उसके पंख बंद हो गए, उसने अपने सामने के स्थान को सीधे भीतर घेर लिया। कचा स्पर में शक्तिशाली ऊर्जा के कारण रॉक के पंख फट गए। गड़गड़ाहट और बिजली की ऊर्जा के अवशेष आपस में जुड़े हुए हैं, जैसे नौ स्वर्गों से दिव्य बिजली जो सब कुछ नष्ट करना चाहती थी। इस दृश्य से कोई भी कल्पना कर सकता है कि अगर भाला आदित्य को लग गया तो क्या होगा। लेकिन इस पल में विस्फोटक ऊर्जा के अवशेषों को एक बड़ी मात्रा में नकारते हुए दानव तलवार द्वारा अवरुद्ध कर दिया गया था। सब कुछ बहुत तेजी से हुआ, ठीक उसी समय जब एक चिंगारी ने एक चकमक पत्थर से उड़ान भरी। आदित्य के सामने एक बुद्ध धर्म शरीर प्रक्षेपण दिखाई दिया। इसकी कई भुजाएं आगे बढ़ी, हमले किए, पूरी तरह से अवशेष ऊर्जाओं को मिटा दिया और अनगिनत विशाल ताड़ के निशानों को एक में मिलाने का कारण बना, क्योंकि यह बीच में साम्राज्य की ओर पटक दिया गया था जो फंस गया था संसार की दुनिया से। हजार परिवर्तन अमर संप्रदाय के विशेषज्ञ सदमे से देख रहे थे, जैसे विशाल ताड़ के निशान उस साम्राज्य के शरीर में फट गए। एक जोरदार धमाका गूंज उठा जिससे यहाँ का पूरा इलाका कांप उठा। वह साम्राज्य तुरंत मर गया। इस पल में अनगिनत लोगों के दिल कांप उठे। हुआ ताइक्सू और आदित्य के यहाँ आने से लेकर हजारों परिवर्तन अमर संप्रदाय तक आने के बाद जब उन्होंने स्वर्गीय तावीज क्षेत्र पर आक्रमण किया तो लड़ाई एक पल में भड़क उठी। किए गए सभी हमले बहुत तेज थे और कुछ ही क्षणों में आदित्य और हुआ ताइक्सू द्वारा पहले से ही एक साम्राज्य को मार दिया गया था। साथ ही यह एक ऐसा परिदृश्य था जहां तीन साम्राज्य दो के खिलाफ लड़ रहे थे। वे मदद नहीं कर सकते थे, लेकिन चौथे साम्राज्य के बारे में सोचने के लिए जो स्वर्गीय तावीज क्षेत्र में वहां पहरा देने के लिए पीछे रह गया था, वह भी पहले ही मारा गया होगा, है ना?
दो के खिलाफ तीन साम्राज्यों के संयुक्त प्रयासों के तहत तीन साम्राज्यों में से एक वास्तव में मारा गया था। उस मामले में इस तथ्य को देखते हुए कि स्वर्गीय तावीज क्षेत्र में साम्राज्य अकेले उन दोनों के विरुद्ध कार्य कर रहा था, वह कैसे नहीं मर सकता था? क्योंकि आदित्य ने एक बार एवरग्रीन इमॉर्टल एम्पायर में एक साम्राज्य को मार डाला था, वह एज्योर मिस्टिक इमॉर्टल रियलम्स के नंबर एक विशेषज्ञ के रूप में जाना जाने लगा। वह वास्तव में भयानक था। हालाँकि यहाँ तक कि संसार सम्राट हुआ ताइक्सू ने भी पौराणिक स्तर पर कदम रखा था और वास्तव में वह इतना शक्तिशाली था। इससे हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय में हर कोई सदमे से भर गया। सहस्र परिवर्तन सम्राट भगवान भी आ चुके थे। जब उसने आदित्य और हुआ ताइक्सू को अपनी तरफ़ से मारते हुए देखा तो उसकी आँखों में तेज चमक आ गई। आखिरकार पतला संतुलन टूट गया था। दरअसल वह यह देखना नहीं चाहते थे। उस समय जब स्वर्गीय तावीज क्षेत्र ने आदित्य को धमकाने के लिए जून मेंगचेन और बाई बुया का इस्तेमाल किया था तो वह पहले से ही जानता था कि आदित्य निश्चित रूप से स्वर्गीय तावीज दायरे के खिलाफ एक कदम उठाएगा। आदित्य के व्यक्तित्व को देखते हुए वह इसे कैसे सह सकते थे? यहाँ तक कि अगर उसका प्रतिद्वंद्वी स्वर्गीय तावीज क्षेत्र है, तब भी वह पूरी कोशिश करेगा क्योंकि दूसरी पार्टी ने पहले ही उसकी निचली रेखा को छू लिया था। वास्तव में सहस्रार परिवर्तन सम्राट भगवान आदित्य की वर्तमान भावनाओं को समझ सकते थे। दरअसल वह सदाबहार अमर साम्राज्य के साथ युद्ध शुरू नहीं करना चाहता था, लेकिन उसके पास ऐसा करने के अलावा कोई चारा नहीं था। वह बस इस युवक को अच्छी तरह समझ गया था जिसे उसने बड़े होते हुए देखा था। हुआ ताइक्सू ने अपनी आँखें उस साम्राज्य की ओर घुमाई जो गुरुत्वाकर्षण के नियमों में कुशल था। वह बहुत दबाव में भी था और उसे हिलना डुलना मुश्किल हो रहा था। हालाँकि उनकी आँखों की तकनीक किसी को भी एक नज़र से फंसाने में सक्षम थी। उनमें से दो वर्तमान में हवा में एक टकराव में थे। के बाद उस साम्राज्य के खिलाफ सामना किया जो बिजली के कानूनों में कुशल था। अपने हाथ में राक्षसी तलवार को लहराते हुए तलवार स्वयं एक बड़ी चट्टान की तरह थी, अपने पंख फैलाकर आसमान में ऊँची उड़ान भरना चाहती थी। जब आदित्य ने अपनी ऊर्जा को कानूनों के मूल स्रोत से इसमें डाला तो दानव तलवार आकाश के गुंबद के माध्यम से तोड़ना चाहती थी, अनगिनत रॉक छायाओं के साथ हवा भरती थी, प्रत्येक एक भयानक तलवार के इरादे से भरी हुई थी, क्योंकि वे बिजली के झटके से टकरा गए थे। आदित्य, तुम बहुत विद्रोही हो। स्वर्गीय तावीज क्षेत्र सभी गद्दारों को निश्चित रूप से दंडित करेगा। साम्राज्य को अपने दिल में थोड़ी घबराहट महसूस हुई क्योंकि पहले से ही काफ़ी साम्राज्य थे जो आदित्य के लिए मर गए थे। वह डर महसूस किए बिना नहीं रह सका। तुम मुझे क्यों मजबूर करते हो? आदित्य की आँखें मारने के इरादे से चमक उठी। चूँकि वह पहले ही अभिनय कर चुका था, इसलिए उसके लिए कोई रास्ता नहीं था कि वह पूरी तरह से बाहर न जाए। यदि नहीं तो एक साम्राज्य का प्रतिनिधित्व करने वाला खतरा बहुत बड़ा था। वह साम्राज्य को संभालने में सक्षम हो सकता है, लेकिन सदाबहार अमर साम्राज्य के बारे में क्या? दक्षिणी फीनिक्स कबीले के बारे में क्या? क्या होगा अगर यह साम्राज्य बदला लेने के लिए किंगेर और किंगचेंग को निशाना बनाता है?
वह स्वाभाविक रूप से स्पष्ट था कि चूँकि उसने कार्रवाई करने का फैसला किया है, उसे सभी खतरों को पूरी तरह से खत्म करने के लिए काफी निर्मम होना था, जिससे भविष्य में आने वाली सभी परेशानियों को दूर किया जा सके। ऐसे संकटपूर्ण क्षण में उसके हृदय को कोमल नहीं होना चाहिए। वह यह भी समझ गया था कि हालाँकि उसने अपने इस पूर्व संप्रदाय की परवाह की थी, जिसके परिणामस्वरूप इस तथ्य के परिणामस्वरूप की साम्राज्य को मारने के अलावा उसने किसी और को नहीं मारा, अगर स्थिति उलट जाती तो चीजें अलग होती। उनका संप्रदाय उन्हें एक गद्दार के रूप में लेता था और वे भी अमर लोगों को जीतना चाहते थे। अगर उन्हें अभिनय करने का मौका मिला तो वे निश्चित रूप से उसे मार डालेंगे। दुनिया पर उनका प्रभुत्व होने के बाद जो लोग उनके साथ जुड़े थे वे निश्चित रूप से शिकार किए जाएँगे। इसलिए मूल रूप से चुनने की कोई आवश्यकता नहीं थी। दानव तलवार तीखी गुनगुनाती है। एक और शक्तिशाली विशाल महान चट्टान प्रकट हुई, अपने प्रकाश के नियमों से चमक के साथ चमक रही थी और तलवार के अपने कानूनों से असीम तलवार का इरादा अपने प्रतिद्वंद्वी की ओर दौड़ रही थी। आदित्य ने धीरे धीरे कदम बढ़ाया, उसके द्वारा उठाए गए हर कदम के साथ उसकी ताकत की मात्रा बढ़ती गई। बूम! एक शक्तिशाली गुरुत्वाकर्षण ने आदित्य को परेशान कर दिया, जिससे उसके लिए आगे बढ़ना मुश्किल हो गया। स्थानिक प्रकाश चमक उठा, उसका शरीर पूरी तरह से गायब हो गया और उसी क्षण हुआ ताइक्सू की संसार की आँखें एक भयानक रोशनी के साथ फूट पड़ी, जिससे एम्पायरियन की अभिव्यक्ति हुई जो गुरुत्वाकर्षण कानूनों के स्रोत उत्पत्ति का उपयोग कर रहा था। आदित्य उसे मारना चाहता था। भेदी ध्वनि के साथ तलवार की रोशनी भड़क उठी। हवा के माध्यम से ताजा रक्त के छींटे के रूप में महान चट्टान आकाश के माध्यम से उठी। महान रॉक के विशाल तलवार के इरादे से शून्य में बदलने से पहले उस साम्राज्य के शरीर को टुकड़ों में काट दिया गया था। आकाशीय बिजली के नियमों में प्रवीण, जिसने पहले आदित्य का सामना किया था, उसका चेहरा पीला पड़ गया। वह तेजी से पीछे हट गया, कानूनों के अपने मूल स्रोत को जारी करते हुए बचने के लिए स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र का मार्ग खोलना चाहता था। यहाँ के तीन साम्राज्यों में से दो पहले ही मारे जा चुके थे। वह जानता था कि अगर वह भागा नहीं तो स्थिति में कोई सस्पेंस नहीं रहेगा, वह निश्चित रूप से मर जाएगा। आदित्य उसे कैसे जाने दे सकता था? अनगिनत लताओं के प्रकट होते ही तेज आवाजें सुनाई देने लगीं। उसने अपनी बेलों के साथ एक स्थानिक गेट से कदम रखा और बेलें सीधे अपने प्रतिद्वंद्वी के चारों ओर लिपटी हुई थीं। हालाँकि उनके प्रतिद्वंद्वी का शरीर अचानक एक भयानक विनाशकारी बिजली की चमक के साथ भड़क उठा, जिससे लताएँ बिखर गईं। आदित्य की चमक और तलवार की मंशा एक साथ आपस में जुड़ी हुई थी क्योंकि वे अपने प्रतिद्वंद्वी को निशाना बनाते हुए आगे की ओर बह रहे थे। उस साम्राज्य के शरीर को उसके कानून मूल द्वारा संरक्षित किया गया था, लेकिन संपर्क में आने पर सुरक्षा की परत चमक के साथ बिखर गई। इस समय एक तेज सीटी की आवाज गूंजती है, जैसे कि दानव की तलवार आकाश में चली जाती है। ऐसी स्थिति में जहाँ साम्राज्य का बचाव करना असंभव था, दानव तलवार ने सीधे एक छेद खोल दिया और उसके शरीर के माध्यम से सुरंग बना दी। युद्ध के लिए कोई दिल नहीं और केवल भागना चाहता था। ठीक शुरुआत में उसकी युद्ध क्षमता पहले से ही काफी कम हो गई थी।
साथ ही उनकी पीठ आदित्य की तरफ थी। वह अभी भी कैसे जीवित रह सकता था? उसकी लाश हवा के माध्यम से नीचे उतरती रही। इस पल में हजारों परिवर्तन अमर संप्रदाय में सभी की निगाहें हवा के माध्यम से गिरने वाली उस लाश की ओर मुड़ गईं, क्योंकि उनके दिल हिंसक रूप से कांप रहे थे। तीन शक्तिशाली साम्राज्य सभी मारे गए, एक भी नहीं बचा। सबसे अधिक संभावना है कि स्वर्गीय तावीज क्षेत्र में इसकी रक्षा करने के लिए बने साम्राज्य की भी मृत्यु हो गई थी। प्रारंभ में कथित सबसे मजबूत सर्वोच्च शक्ति, हजारों परिवर्तन अमर संप्रदाय, जिनके पास चार साम्राज्य थे, वास्तव में एक पल में ढह गए, इस अराजक दुनिया में इतिहास बन गए, केवल अल्पकालिक गौरव की अवधि को पीछे छोड़ते हुए। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि जिस व्यक्ति ने उनके लिए गौरव की इस अवधि को समाप्त किया, वह कोई और नहीं बल्कि उनके अपने संप्रदाय के एक पूर्व शिष्य थे, सर्वोच्च प्रतिभा जिसे हजारों परिवर्तन अमर संप्रदाय आदित्य द्वारा भारी रूप से पोषित किया गया था। सहस्रार परिवर्तन अमर संप्रदाय में अनेक ऐसे लोग थे जो आदित्य से परिचित थे। हजार परिवर्तन सम्राट भगवान, ताइशन अमर राजा, मृत्यु के कृपाण, जी किंगक्सुआन और अन्य। वे सभी अब आदित्य को घूर रहे थे, उनके दिल सदमे से सुन्न हो गए। हालांकि एक पल बाद उन्हें भी राहत का एहसास हुआ। अंततः यह समाप्त हो गया है, उन्हें अब इस बोझ को अपने हृदयों में धारण करने और वे कार्य करने की आवश्यकता नहीं है जिन्हें वे करने के लिए तैयार नहीं थे। आदित्य ने भीड़ की ओर देखा। उसके बाद वह आगे बढ़ा, अंतरिक्ष के माध्यम से आगे बढ़ रहा था और सीधे हजार परिवर्तन अमर संप्रदाय में एक प्राचीन गुफा के प्रवेश द्वार पर दिखाई दिया। उसकी तलवार का इरादा टूट गया, इसकी रक्षा करने वाले गठन को नष्ट कर दिया, जून मेंगचेन, बाई बुया और बूढ़े व्यक्ति के साथ एक जेल का खुलासा किया। तलवार की रोशनी जगमगा उठी, कारागृह के टूटते ही एक तेज ध्वनि गूंज उठी। आदित्य जमीन पर गिर गया। वरिष्ठ भाई किन जून मेंगचेन की आंखों में चमक आ गई। वे पहले से ही जानते थे कि आदित्य और हुआ ताइक्सू उन्हें बचाने के लिए यहाँ थे। उन दोनों को तीन साम्राज्यों को मारने के लिए सेना में शामिल होते देखकर जुन मिंगचेन और दो अन्य लोगों को बहुत धक्का लगा। यह कल्पना करना बहुत कठिन था कि आदित्य पहले से ही इतना शक्तिशाली था। साथ ही हुआ ताइक्सू भी उतना ही शानदार था। इससे पहले जून मेंगचेन का मानना था कि वह पहले से ही बहुत मजबूत था, लेकिन अगर उसने खुद की तुलना अपने वरिष्ठ भाई और हुआ ताइक्सू से की तो वह अभी भी थोड़ा कमजोर था। बाई वुया हंसी और आदित्य को घूर कर देखने लगी। ये सैकड़ों साल ऐसे थे जैसे समुद्र शहतूत के खेतों में बदल रहे हों। उन्होंने कई वर्षों तक खेती की थी और उनका मानना था कि उन्होंने पहले भी कई तूफान देखे थे। हालांकि आदित्य पर उन्होंने एक चमत्कार देखा जिससे उनका दिल शांत नहीं रह सका। उन्होंने ही आदित्य को बड़े होते हुए देखा था। उस समय जब वह आदित्य के कण जगत में आयोजित पूर्वी ऋषि की परीक्षा के लिए एक दर्शक थे, उन्होंने पहले ही आदित्य पर ध्यान दे दिया था। वहां से उन्होंने आदित्य को स्वर्गीय ताबीज के दायरे में शामिल किया। उस वक्त आदित्य कितना कमजोर था। वह केवल दिव्य घटना क्षेत्र में था और क्षमता और प्रतिभा के साथ सिर्फ एक जूनियर था। उन्होंने वास्तव में आदित्य की अच्छी तरह से देखभाल की, लेकिन किसने सोचा होगा कि अभी आदित्य वह बन गया है जिसे वह केवल देख सकता है।
आदित्य ने स्वर्गीय तावीज के दायरे से तीन साम्राज्यों का सफाया करने के लिए सेना में शामिल हो गए, यह बिल्कुल अकल्पनीय था। ये दोनों लोग अपने कण संसार में आयोजित पूर्वी ऋषि परीक्षण में दोनों प्रतिभागी थे। यदि पूर्वी ऋषि आज लड़ाई देख सकते हैं तो कोई केवल यह सोच सकता है कि उनके दिल में क्या भावनाएँ होंगी। दो ऐसे सर्वोच्च चरित्र, लेकिन वह उन दोनों को याद कर चुके थे, बजाय एक अमर राजा के वंशज को अपने शिष्य के रूप में चुनने के लिए। उनका निर्णय वास्तव में बुरा था। प्राचीन सम्राट किस तरह के पात्र थे, कई दसियों हज़ार साल बीत जाने पर भी एक के लिए भी प्रकट होना कठिन था। पूर्वी ऋषि उनमें से दो के खिलने से पहले मिले थे और यहाँ तक कि उन्हें शिष्यों के रूप में लेने का मौका भी मिला था। जब तक वह एक भी वाक्य कहता, वे उसे अपना गुरु मान लेते। अफसोस की बात है कि वह ऐसे मौके से चूक गए। मेंगचेन वरिष्ठ भाई आदित्य ने उन दोनों को देखा तो मुस्कुराया। मैंने तुम लोगों को इतने लंबे समय तक मेरा इंतज़ार कराया। यह आप सभी के लिए कठिन रहा है। तुम किस बारे में बात कर रहे हो? वह बूढ़ा व्यक्ति जिसने जून मेंगचेन को शामिल किया था, उसके पास गया और बोला। उस समय जब हमने इस रास्ते पर चलने का फैसला किया तो हम मूल रूप से पहले से ही मानते थे कि हमें मुक्त होने का अवसर नहीं मिलेगा। किसने सोचा होगा कि ये दुनिया जल्द ही आप दोनों की हो जाएगी? बाई वुया, आपने जिस जूनियर अप्रेंटिस भाई को शामिल किया है, वह मुझसे बहुत मज़बूत है। बेहतर होगा जून मेंगचेन, तुम कड़ी मेहनत करो। जून मेंगचेन ने अपना सिर हिलाया और हंसा, स्वाभाविक रूप से मेरी तुलना वरिष्ठ भाई से नहीं की जा सकती। लेकिन मैं कमज़ोर नहीं हूँ, ठीक है। ओह, क्या होगा यदि आप अपनी तुलना उससे करते हैं? बाई वुया ने अपनी नज़र हुआ ताइशु की ओर घुमाते हुए पूछा। जून मेंगचेन ने अपने पूरे चेहरे पर काली रेखाएँ महसूस की। मुझे कैसे पता चलेगा कि मैं इन दो राक्षसों से परिचित हो जाऊँगा? जून मेंगचेन कुछ उदास महसूस कर रही थी। यह सच है कि उनके पास उत्कृष्ट प्रतिभा थी और उन्हें इससे पहले कभी भी इस तरह के झटकों का सामना नहीं करना पड़ा था। जून मेंगचेन के हावभाव को देखकर हर कोई हंस पड़ा। वातावरण अब असाधारण रूप से शांत था। अब जबकि जून मेंगचेन और बाई वुया को बचा लिया गया था, स्वर्गीय तावीज क्षेत्र का मामला सुलझ गया था। जहाँ तक हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय की बात है, आदित्य के पास इसके खिलाफ कदम उठाने की कोई योजना नहीं थी। आखिर यह जगह भी कभी उनका घर हुआ करती थी। सहस्र परिवर्तन सम्राट भगवान ने पहले भी कई बार उस पर दया की थी, वह इतना निर्दयी और निर्मम नहीं हो सकता था। अपनी निगाहें घुमाते हुए आदित्य ने सहस्र परिवर्तन अमर संप्रदाय को देखा। अभी सहस्र परिवर्तन अमर संप्रदाय में परिवर्तन अतीत की तुलना में अत्यधिक महान थे। कुछ चीज़ें वही रहीं, लेकिन यहाँ के लोग बदल गए हैं। हज़ार परिवर्तन सम्राट भगवान चले गए। आदित्य के सामने चलते हुए उन्होंने कहा, आदित्य, मैंने जुन मेंगचेन और बाई वुया को निराश कर दिया है। आदित्य ने सहस्र परिवर्तन सम्राट भगवान की ओर देखा, लेकिन इससे पहले कि वह कुछ कह पाता, बाई वुया ने पहले ही उत्तर दे दिया, सम्राट भगवान, इसका आपसे कोई लेना देना नहीं है। आपके पास चुनने का कोई अधिकार नहीं था या आप हमारे साथ जेल में होंगे। इसके अलावा इसका कोई मतलब नहीं है।
बाई वुया शिकायत और कृतज्ञता के मामले में स्पष्ट थीं। ऊपरी दुनिया में स्वर्गीय तावीज क्षेत्र से साम्राज्य उतरे। ये लोग सभी प्राचीन सम्राट थे। यद्यपि हजार परिवर्तन सम्राट लॉर्ड संप्रदाय के नेता थे, लेकिन मूल रूप से उनके पास कोई भी निर्णय लेने का अधिकार नहीं था। सब कुछ स्वर्गीय तावीज क्षेत्र द्वारा तय किया गया था। इसके बाद स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र हजार परिवर्तन सम्राट भगवान के संपर्क में आया और उसने पूर्वी संत अमर सम्राट को हराकर हजार परिवर्तन अमर संप्रदाय की स्थापना में सहायता की। सबसे अधिक संभावना है, तब से वे पहले से ही बाहर जाने के लिए तैयार थे, एज्योर मिस्टिक को एकजुट करने की तैयारी कर रहे थे। अफसोस की बात है कि उन्हें नियमों में बदलाव की उम्मीद नहीं थी। प्रतिबंध में ढील के बाद कई चीजें जो उनके नियंत्रण से बाहर थीं, हुई। यह सही है। सम्राट भगवान इस मामले का आपसे कोई लेना देना नहीं है और न ही हजार परिवर्तन अमर संप्रदाय। मेरे दोनों वरिष्ठ प्रशिक्षु भाइयों ने अपनी पसंद बनाई और मेरे साथ परिणाम भुगते, फिर भी हम दूसरों को कैसे फंसा सकते हैं? वरिष्ठ भाई किन इस मामले को यहीं खत्म कर दें, जून मेंगचेन ने आदित्य को मनाने की कोशिश की। उन्हें चिंता थी कि कहीं आदित्य सहस्र परिवर्तन अमर संप्रदाय पर अपना गुस्सा न उतार दें। मम्मा चिंता मत करो, मैं पूरी तरह से समझ सकता हूँ, आदित्य ने सहस्र परिवर्तन सम्राट भगवान की ओर सिर हिलाया। सम्राट भगवान, क्या आपके पास भविष्य में कोई योजना है? मुझे हजार परिवर्तन सम्राट भगवान ने अपने द्वारा स्थापित संप्रदाय पर नजर डाली, उनके दिल में बेहद जटिल लग रहा था। यद्यपि साम्राज्य आदित्य द्वारा मारे गए थे, निस्संदेह ऊपरी दुनिया से अधिक साम्राज्य थे जो नीचे आ रहे होंगे। रुतबा और शोहरत कौन नहीं चाहता? बहुत से लोग अपने नाम के तहत एज्योर मिस्टिक को एकजुट करना चाहते थे और वे सभी स्वर्गीय तावीज क्षेत्र के मुख्य पात्र थे जो उससे अधिक मजबूत थे। यहाँ तक कि अगर कुछ साम्राज्य मारे गए थे, तब भी वह हजारों परिवर्तन अमर संप्रदाय के नियंत्रण में नहीं होगा। वर्तमान हजार परिवर्तन अमर संप्रदाय पहले से ही अतीत से अलग था। यह अब पूरी तरह से स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र द्वारा नियंत्रित किया गया था। मैं दुनिया घूमने के लिए तैयार हूं और अपनी खेती पर ध्यान केंद्रित करूंगा। मैं प्राचीन सम्राटों के शहर में जा सकता हूं और देख सकता हूं कि क्या मेरे खेती के आधार में सुधार करने का कोई मौका है। हजार परिवर्तन सम्राट भगवान मुस्कुराए, यहाँ सब कुछ देने के लिए तैयार थे। उसके बाद वह केवल इसलिए लौटा क्योंकि उसका पूर्वी ऋषि अमर सम्राट के साथ द्वेष था। वह खुद को साबित करना चाहता था। अब सब कुछ पहले ही समाप्त हो चुका है। वह वास्तव में मार्शल पथ की खोज पर ध्यान केंद्रित करना चाहता था। वह आदित्य ने सिर हिलाया। इसके बाद उन्होंने ताइशन अमर राजा, तुओबा सेंट्सकी और अन्य लोगों और जी किंगक्सुआन पर नजर डाली। वह उसकी ओर मुस्कुराया और सिर हिलाया, उसे अपनी आवाज प्रेषित की, किंगक्सुआन, यदि आप तैयार हैं तो सदाबहार अमर साम्राज्य में खेती करने के लिए आपका स्वागत है। प्रत्येक अपने लिए आदित्य यह तय नहीं करेगा कि दूसरे किस रास्ते पर चलना चाहते हैं।
इस मामले के समाप्त हो जाने के बाद वह स्वाभाविक रूप से जून मेंगचेन और बाई बुया को दूर ले आएगा। लेकिन दूसरों के लिए वे अपने रास्ते पर चलना चुन सकते हैं। किसी भी मामले में वे सभी अतीत में दोस्त थे। वह स्वाभाविक रूप से स्वर्ग के ताबीज क्षेत्र द्वारा भेजे गए आदेशों के कारण हज़ारों परिवर्तन अमर संप्रदाय में अपने कई पुराने दोस्तों पर अपना गुस्सा नहीं उतारेंगे। सम्राट भगवान, यह एक मैसेजिंग क्रिस्टल है। भविष्य में अगर आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है तो आप मुझसे सीधे संपर्क करने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आदित्य और हज़ार परिवर्तन सम्राट भगवान ने एक दूसरे के क्रिस्टल में एक छाप छोड़ते हुए अमर इंद्रियों के धागों का आदान प्रदान किया। हज़ार परिवर्तन सम्राट भगवान चाहे जो भी विकल्प चुने, आदित्य उनके प्रति अपनी कृतज्ञता को नहीं भूलेंगे। यदि हज़ार परिवर्तन सम्राट लॉर्ड को कोई कठिनाई या खतरा आया तो वह निश्चित रूप से मदद करेगा। स्वाभाविक रूप से, यह स्वर्गीय तावीज क्षेत्र के लोगों को हज़ार परिवर्तन सम्राट भगवान के खिलाफ कुछ भी नहीं करने की चेतावनी भी दे रहा था। उन्हें यकीन था कि चूँकि उन्होंने अपना रवैया व्यक्त कर दिया है, इसलिए कोई भी कुछ भी अजीब कोशिश करने की हिम्मत नहीं करेगा। मम, मैं आपके एज्योर मिस्टिक के अधिपति बनने की प्रतीक्षा कर रहा हूँ, हज़ार परिवर्तन सम्राट भगवान हंसे। यह नौजवान आसमान तक चढ़ चुका है और अब इस दुनिया के शिखर पर था, इतिहास में अपना नाम पीछे छोड़ते हुए एक प्राचीन सम्राट चरित्र बन गया। मैं करूँगा, आदित्य मुस्कुराया। मैं पहले जा रहा हूँ। बोलने के बाद वह जून मेंगचेन और अन्य लोगों को अपने साथ ले आया, सीधे स्थानिक पथ का उपयोग करते हुए स्वर्गीय तावीज क्षेत्र की ओर ले गया क्योंकि यह उनकी यात्रा को गति देगा। कुछ ही समय बाद वे सदाबहार अमर साम्राज्य के शाही महल में वापस लौट आए। पुनर्निर्मित राजसी शाही महल को देखकर जून मेंगचेन ने अपने दिल में कई भावनाओं को महसूस किया। ऐसा लगा जैसे उसने आखिरी बार इसे देखे हुए एक जीवन भर पहले किया हो। आदित्य, जून मेंगचेन, मैं यहाँ अपनी विदाई लूँगा, हुआ ताइक्सू उनकी ओर मुड़ी और बोली। आदित्य ने कहा, इतनी जल्दी जा रहे हो? महम, एज्योर मिस्टिक के मामले समाप्त हो गए हैं। मैं सर्वोच्च प्राचीन अमर लोगों की ओर जाऊँगा और मुझे विश्वास है कि भविष्य में भी हमारे पास मिलने के अवसर होंगे। हुआ ताइक्सू ने बोलते हुए आदित्य की तरफ़ देखा। आप हमेशा ऐसे ही होते हैं, आदित्य हंस पड़ा। ठीक है, फिर मिलते हैं। आइए सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों में फिर से मिलें। मैं सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के शिखर पर आपकी प्रतीक्षा करूँगा, हुआ ताइशु के चेहरे पर एक दुर्लभ मुस्कान दिखाई दी। उसके बाद वह घूमा और चला गया, अतुलनीय रूप से लापरवाही से। उनके उस शांत स्वर में एक विशाल ऊँचा आत्मविश्वास समाहित था। अगर यह बात कोई और कह रहा होता तो शायद आदित्य को लगता कि वह व्यक्ति बहुत अहंकारी है। हालाँकि जब हुआ ताइक्सू ने यह कहा तो इसने वास्तव में यह महसूस कराया कि अधिकारों के हिसाब से ऐसा होना चाहिए। सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों का शिखर, आदित्य ने मुस्कुराते हुए हुआ ताइक्सू के गायब सिलहूट को देखा, चलो फिर सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के शिखर पर फिर से मिलने की उम्मीद करते हैं।
वह साथी अधिक से अधिक रहस्यमय होता जा रहा है, जून मेंगचेन बुदबुदाया। वह स्वाभाविक रूप से हुआ ताइक्सू के प्रति कृतज्ञता से भर गया। वह व्यक्ति अपने आप को व्यक्त करना पसंद नहीं करता था और काम करते समय बहुत मज़बूत सिद्धांतों का पालन करता था, लेकिन कोई नहीं जानता था कि वह अपने दिल में क्या सोच रहा था और कोई नहीं जानता था कि वह क्या करने जा रहा है। लेकिन फिर भी उनके बीच दोस्ती से इनकार नहीं किया जा सकता था। वह आदित्य के साथ लड़ने के लिए तैयार था, बिना किसी हिचकिचाहट के स्वर्गीय तावीज क्षेत्र और हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय की ओर बढ़ रहा था। कैदियों को बचाए जाने के बाद वह और कुछ न कहते हुए सीधे चला गया। हाँ, आदित्य ने सिर हिलाया। वरिष्ठ भाई, अभी सर्वोच्च प्राचीन अमर क्षेत्र कैसा है? मैं वास्तव में वहाँ जाना चाहता हूँ और देखना चाहता हूँ। जून मेंगचेन ने उत्साह से बात की। बहुत मज़बूत। अभी मैं सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों के आजीवन क्षेत्र में स्थित हूँ। आजीवन दायरे में कुल नौ विश्व महल हैं और मैं विश्व महल के स्वामी में से एक हूँ। केवल मेरे विश्व महल की ताकत ही ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिसके खिलाफ एज्योर मिस्टिक की शक्तियाँ मुकाबला कर सकती हैं। आप अच्छी तरह सोच सकते हैं कि यह कितना मज़बूत है। अभी एज्योर मिस्टिक पर प्रतिबंध में ढील दी गई है, लेकिन सौभाग्य से केवल साम्राज्य स्तर के पात्र ही प्रवेश कर सकते हैं, विश्व अधिपति अभी भी प्रतिबंधित हैं। यदि नहीं तो मैं वास्तव में नहीं जानता कि इसके क्या परिणाम होंगे, आदित्य ने धीरे से समझाया। जून मेंगचेन के चेहरे पर तीव्र प्रत्याशा के भाव थे। ऐसा लगता है कि एज्योर रहस्यवादी अमर लोकों में रहने का कोई अर्थ नहीं है। मैं आपके साथ वरिष्ठ भाई सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों में जाने के लिए तैयार हूँ। आप अभी भी यहाँ क्यों रहना चाहते हैं? चीज़ें अब बेहद उबाऊ हैं। जून मेंगचेन हमेशा की तरह कुंद था, अपने मन की बात कह रहा था। कोई बात नहीं, एज्योर मिस्टिक अंतः हमारा घर है। बहुत अधिक निहितार्थ हैं। मुझे उम्मीद है कि मेरे जाने से पहले मैं एज्योर मिस्टिक को एकजुट कर सकता हूँ, ऊपरी दुनिया के लोगों के लिए प्रतिरोध प्रदान कर सकता हूँ और एज्योर मिस्टिक को शांति का युग दे सकता हूँ। आदित्य धीरे से बोला, जहाँ तक उन मामलों की बात है जो मेरे जाने के बाद होंगे, चाहे एज्योर मिस्टिक कोई भी रास्ता अपना ले, भले ही मैं उनमें दखल देना चाहूँ, मैं ऐसा नहीं कर पाऊँगा। ठीक उसी तरह जैसा उसने उस समय कहा था, वह एज्योर मिस्टिक को एकजुट करना चाहता था, न कि उस स्थिति के कारण जो वह उसे देगा। अपने वर्तमान स्तर पर एज्योर मिस्टिक के अधिपति होने की प्रसिद्धि का अब कोई महत्वपूर्ण अर्थ नहीं रह गया है। हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय में जो हुआ उसकी खबर जल्द ही दुनिया भर में फैल गई। आखिरकार यह घटना प्राचीन सम्राट पात्रों के साथ साथ दुनिया के नंबर एक विशेषज्ञ हेवन एम्पायरियन से संबंधित है। इससे भारी हंगामा कैसे नहीं हो सकता था। स्वर्गीय तावीज क्षेत्र के चार प्राचीन सम्राट एक दिन के भीतर मारे गए। स्वर्ग साम्राज्य और संसार साम्राज्य सेना में शामिल हो गए और इससे पहले कि वे हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय की ओर बढ़े, सभी साम्राज्यों को मार डाला और बाई बुया और जून मेंगचेन को बचाया। इससे पहले उन्होंने स्वर्गीय तावीज क्षेत्र पर आक्रमण किया। कुछ समय के लिए पूरी दुनिया कोलाहल से कांप रही थी। नंबर एक विशेषज्ञ हेवन एम्पायरियन के अलावा हुआ ताइक्सू का नाम भी दुनिया भर में प्रसारित हुआ। कभी संसार सम्राट के रूप में जाना जाने वाला संसार एम्पायरियन चौंकाने वाली गति के साथ प्रसिद्धि के लिए बढ़ा। दुनिया में हर कोई उसके बारे में जानता था, वह स्वर के साम्राज्य के बराबर प्रसिद्धि वाला व्यक्ति बन गया।
स्वर्ग के तावीज क्षेत्र के साम्राज्य सभी मारे गए। स्वर्ग तावीज दायरे द्वारा नियंत्रित हज़ारों परिवर्तन अमर संप्रदाय को तुरंत एक सर्वोच्च शक्ति के बजाय एक प्रमुख शक्ति में बदल दिया गया। उनके पास और कोई साम्राज्य नहीं बचा था। चूँकि ऐसा था, इसलिए अब उनके लिए एज्योर मिस्टिक को एकीकृत करना असंभव था। जिन शक्तियों ने सहस्र रूपांतर अमर संप्रदाय को पहले नमन किया था, वे सब पछताने लगीं। उनके चार साम्राज्यों के मारे जाने के बाद हज़ारों परिवर्तन अमर संप्रदाय को उनके दिव्य आसन से खटखटाया गया था और इससे पहले कि त्रिपक्षीय संतुलन लंबे समय तक बना रहे, यह पहले ही विघटित हो गया। अभी केवल दो सर्वोच्च शक्तियाँ अजुरे रहस्यवादी अमर लोगों की सर्वोच्चता के लिए संघर्ष करने के लिए बनी हुई हैं, लेकिन कई चर्चाओं में कहा गया है कि स्वर्ग के साम्राज्य आदित्य अंतिम हेगमन होंगे। लोगों के विशाल बहुमत ने महसूस किया कि हेवन एम्पायरियन के अजुरे रहस्यवादी अमर लोगों पर हावी होने में बहुत समय नहीं लगेगा। वह जियांग कबीले को नष्ट कर देगा और शेष एकमात्र सर्वोच्च शक्ति बन जाएगा। कई दिनों के बाद समाचार प्रसारित हुआ कि हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय ध्वस्त हो गया है। चार साम्राज्यों के साथ एक सर्वोच्च शक्ति ने अपने दिव्य आसन को खटखटाया और इतिहास बन गया। वे खुद भी समझ गए थे कि बिना किसी साम्राज्य के आदित्य से लड़ना तो दूर, अगर आदित्य ने भाग नहीं भी लिया तो भी वे आदित्य के अधीन ताकतों से जीत नहीं पाएँगे। हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय के पतन के बाद इसके सभी विशेषज्ञ भी तितर बितर हो गए। वे शक्तियाँ जिन्होंने सहस्र परिवर्तन अमर संप्रदाय को समर्पित किया, वे सभी आदित्य को प्रस्तुत करने की इच्छा से सदाबहार अमर साम्राज्य की शाही राजधानी में आ गईं। हालाँकि आदित्य ने उन सभी को रिजेक्ट कर दिया। हालाँकि वह एज्योर मिस्टिक को शांति का युग देना चाहता था, लेकिन वह कोई ऐसा संत नहीं था जो अत्यंत दयालु हो। जब उसने हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय और जियांग कबीले के खिलाफ संघर्ष किया तो तीनों पक्ष बराबर थे। चूँकि इन शक्तियों ने तब सहस्र परिवर्तन अमर संप्रदाय में शामिल होने के लिए चुना था तो यह तर्क कहा था कि एक बार सहस्राब्दी अमर संप्रदाय के ढह जाने पर वह उन्हें स्वीकार कर लेगा। लेकिन स्वाभाविक रूप से वह भी इन लोगों को मारने के लिए पर्याप्त क्रूर नहीं होगा। लेकिन किसी भी मामले में भविष्य में यह नियत था कि ये शक्तियाँ कभी भी अजुरे मिस्टिक के चरम पर नहीं टिक पाएँगी। यदि वह एज्योर मिस्टिक का परम आधिपत्य बन जाता है तो भविष्य में एज्योर मिस्टिक का नियंत्रण स्वाभाविक रूप से उन शक्तियों के हाथों में रह जाएगा, जिन्होंने पहले उसे प्रस्तुत करना चुना था। हज़ार परिवर्तन अमर संप्रदाय के बाद केवल जियांग कबीला ही रह गया। उसके बाद सदाबहार अमर साम्राज्य में आदित्य ने कहा कि वह जियांग जिहुआ को मारना चाहता था, लेकिन जियांग कबीले के साम्राज्यों ने इसे अस्वीकार कर दिया। अब जब स्वर्गीय तावीज साम्राज्य के साम्राज्य नष्ट हो गए थे और हज़ारों परिवर्तन अमर संप्रदाय ध्वस्त हो गए थे तो क्या आदित्य जियांग कबीले को बख्शेंगे? अमर लोकों में हर कोई एज्योर मिस्टिक के अधिपति के फूटने का फैसला करने के लिए लड़ाई की प्रतीक्षा कर रहा था। आज आदित्य ने अपने आदमियों को जियांग कबीले में संदेश भेजने के लिए भेजा। जियांग कबीले को जियांग जिहुआ को सौंपने के लिए कहा और कहा कि जियांग कबीले को कभी भी एज्योर मिस्टिक के मामलों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। जियांग कबीले ने स्वाभाविक रूप से खारिज कर दिया। उन्होंने आदित्य के अहंकार को कोसा और इसलिए दोनों पक्षों के बीच आपसी दुश्मनी बढ़ गई और किसी भी समय लड़ाई छिड़ने की संभावना थी। यदि हेवन एम्पायर आदित्य और संसार एम्पायरियन ने जियांग कबीले में अपना रास्ता मार लिया तो क्या जियांग कबीले के तीन साम्राज्य उन्हें रोकने में सक्षम होंगे?
आज जियांग कबीले के तीन साम्राज्यों ने आदित्य को एक चुनौती पत्र भेजा। चुनौती पत्र सदाबहार अमर साम्राज्य के शाही महल में पहुँचा और आदित्य ने इसे सीधे स्वीकार कर लिया। इसे पढ़ने के बाद सीधे बाहर निकल गए और अकेले ही व्यवस्थित लड़ाई के स्थान की ओर बढ़ गए। जिन सीमाओं पर पूर्वी और दक्षिणी क्षेत्र मिलते हैं, वहाँ समुद्र का एक विशाल विस्तार था जिसके भीतर कई द्वीप स्थित थे। इस समय जियांग कबीले के दो साम्राज्य एक द्वीप पर बैठे थे। उन्होंने अपनी आँखें बंद कर रखी थीं, लेकिन उनके नियमों का प्रकाश धीरे धीरे उनके चारों ओर घूम रहा था जैसे निराकार कानून की लहरें फैल रही थीं, जो विशाल महासागर में व्याप्त थीं। अंत में उनमें से एक ने अपनी आँखें खोली, वह आ गया है। हालाँकि आदित्य अकेला है, मैंने हुआ ताइक्सू को नहीं देखा। क्या वह अंधेरे में छिपा हो सकता है? किसी ने उत्तर दिया। उसके बाद उन्होंने एक मैसेजिंग क्रिस्टल निकाला और संदेश को प्रेषित करते हुए अमर भावना का चयन किया। यदि वह है तो वह अपनी उपस्थिति को हमसे कैसे छिपा सकता है? वह व्यक्ति आत्मविश्वास से बोला। उन दोनों ने सिर हिलाया और एक पल बाद आदित्य को हवा में उड़ते और उनके ऊपर के हवाई क्षेत्र में आते देखा जा सकता था। आप में से केवल दो क्यों हैं? आदित्य हवा में खड़ा हो गया और जियांग कबीले के दो साम्राज्यों को घूरने लगा। बाएँ में से एक ने उत्तर दिया, आदित्य, एज्योर मिस्टिक में आपके कार्य बहुत अहंकारी हैं। यहाँ तक कि अगर आप एज्योर मिस्टिक के नंबर एक विशेषज्ञ हैं तो आप युवा मरने के भाग्य से बच नहीं पाएँगे। स्वर्गीय ताबीज क्षेत्र मेरे कारण पहले ही ढह चुका है। आपका आत्मविश्वास कहाँ से आता है? आदित्य ने पूछा। स्वर्गीय तावीज रियल लॉर्ड केवल सर्वोच्च प्राचीन अमर क्षेत्र में एक क्षेत्र का स्वामी है। उसकी तुलना हम प्राचीन जियांग कबीले से कैसे की जा सकती है, जिसकी विरासत अनगिनत साल पहले से थी? निचली दुनिया में आप अभी भी अपनी ताकत का प्रदर्शन कर सकते हैं, लेकिन अगर यह स्थान सर्वोच्च प्राचीन अमर क्षेत्र था तो मेरा जियांग कबीला आपको चींटी को कुचलने की तरह कुचल सकता है। आदित्य, मैं तुम्हें एक अंतिम चेतावनी देता हूँ। एक पेड़ को हिलाने की कोशिश करने वाली चींटी बनने की कोशिश मत करो। कुछ लोगों के लिए आप उन्हें नाराज़ करने में सक्षम नहीं होंगे। जियांग कबीले के साम्राज्य ने बात की। मैं सर्वोच्च प्राचीन अमर लोकों में मामलों के बारे में नहीं जानता। लेकिन इस जगह में एज्योर मिस्टिक इमॉर्टल रिलम्स मुझे यकीन है कि मैं आपके जियांग कबीले का विरोध कर सकता हूँ। आदित्य ने एक भयानक आभा के रूप में बात की जो क्षेत्र में फैली हुई थी। वह बात करने में समय बर्बाद करने के लिए परेशान नहीं हो सकता था। चूँकि जियांग कबीले ने उसे चुनौती दी थी, चलो फिर लड़ते हैं। जियांग कबीले के दो साम्राज्यों की आँखें सुनहरी और तेज चमकीली थीं। स्वर्णिम बौद्ध प्रकाश ने उन्हें ढक लिया, एक कवच बन गया, जो कि भव्यता से बाहर निकल रहा था।